Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey, your teacher for social science. So Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी क्लास, सभी सब्जेक्ट के videos free of cost provide किए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ वीडियोस देखने के बाद ना तो आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना है, ना ही कोई पैकेज परचेज करना है, because best quality content best teachers के साथ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ प्रोवाइड किया जाता है। आप magnet brains को फेसबुक पर, टेलीग्राम पर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, सो that कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप यहाँ पर मिस ना करें। सो, आज मैं आप सभी के लिए एक नया सेशन लेकर आया हूँ और ये जो सेशन यहाँ पर होगा ये क्लास एट्थ के स्टूडेंट के लिए यहाँ पर होगा। ठीक है, ऑब्वियसली यहाँ पर क्लास एट्थ के स्टूडेंट्स ने इस सेशन को यहाँ पर ओपन किया होगा क्योंकि हम यहाँ पर एक सोशल साइंस का डिस्कशन करेंगे और सोशल साइंस में भी जो आपका डिस्कशन होगा ये history का डिस्कशन हम यहाँ पर करने वाले हैं। ठीक है, तो history में अभी तक हमने टोटल चार चैप्टर जो है वो यहाँ पर पढ़ लिए हैं और ईस्ट इंडिया कंपनी की जो अलग अलग तरीके की पॉलिसीज़ हैं उनके बारे में हमने देखा। उनकी जो पॉलिसीज़ थी उसका जो लैंडलॉर्ड्स हैं, जो राजा हैं, जो ट्राइबल लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उनके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ा उसके बारे में हमने चीज़ें देखी। कई सारे लोगों ने अगर देखा तो आपने ये भी चीज़ें यहाँ पर नोटिस करी प्रीवियस चैप्टर में, जैसे ट्राइबल वगैरह में बिरसा मुंडा जी के बारे में हमने पढ़ा तो कैसे वहाँ पर रेजिस्टेंस जो है वो देखने को मिला। तो ये सब चीज़ें हम ऑलरेडी जो है वो पिछले कई चैप्टर्स में यहाँ पर पढ़कर आ चुके हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो ट्रेड करने के लिए आई थी वो किस तरीके से अपना एक्सपेंशन यहाँ पर करने लग गई और उसका जो इम्पैक्ट है वो यहाँ पर किस तरीके से पड़ना स्टार्ट हुआ। अब यहाँ पर हम बात करेंगे हमारा नेक्स्ट चैप्टर जो है इसमें हम बात करते हैं when people rebel eighteen fifty seven and after. ठीक है, मतलब यहाँ पर बोला जा रहा है कि when people rebel eighteen fifty seven and after, ये आपको यहाँ पर दिया गया है, ये चैप्टर का टाइटल है। और हम इसमें यहाँ पर क्या करेंगे, अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट यहाँ पर हुआ था, जिसको हम सिपाही म्यूटिनी यहाँ पर कहते हैं या फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कहते हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। और उसके बाद यहाँ पर जो ब्रिटिश पॉलिसीज थी वो यहाँ पर किस तरीके से चेंज हुई, उन सब चीज़ों का डिस्कशन यहाँ पर होने वाला है। ये कंप्लीट चैप्टर रिवीजन वीडियो है, तो इसमें आपकी बुक में जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं वो सब चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा, है ना। हर एक चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, जो भी डिफिकल्ट टर्म्स हो सकते हैं, कॉन्सेप्ट हो सकते हैं, वो सब चीज़ें मैं आपको यहाँ पर समझाने वाला हूँ, जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर होंगी। ठीक है, तो ये याद रखना है। और जब इस सेशन को आप देखो तो अपने साथ अपनी बुक को जो है वो ज़रूर ओपन करके रखें, ताकि जो भी चीज़ें मैं पढ़ाऊँ तो आपको पता रहे कि हम कहाँ कहाँ से कौन कौन सी चीज़ों को पढ़ रहे हैं और उसका क्या सिग्निफिकेंस है। वीडियो जो है वो यहाँ पर बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव होगा, इसलिए हो सकता है कि आपको ज़्यादा देर तक ये वीडियो देखना पड़े, लेकिन उसके अलावा आपके पास कोई चारा नहीं है क्योंकि नया सेशन यहाँ पर स्टार्ट हुआ है और उससे क्या होगा कि आपका पूरा का पूरा चैप्टर अच्छी तरीके से यहाँ पर कवर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर जो हेडिंग है इसमें बोला गया है कि पॉलिसीज एंड the people. ठीक है, ये आपको हेडिंग देखने को मिलेगी। तो पॉलिसीज एंड the people में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो चीज दी हुई है, जो सब हेडिंग है, उसमें आप देखेंगे तो यहाँ पर हम बात करेंगे नवाब्स लूज their power.
तो इससे पहले आप देखेंगे तो उसमें आपको एक छोटा सा पैराग्राफ देखने को मिलेगा बुक में, उसमें बस यही लिखा है कि प्रीवियस चैप्टर्स में आपने क्या पढ़ा है, जो मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पर एक्सप्लेन कर चुका हूँ। ठीक है, अब हम बात करेंगे पॉलिसीज एंड the people में। तो यहाँ पर क्या है कि नवाब्स लूज their power, है ना, मतलब कि जो नवाब्स हैं उन्होंने अपनी पावर जो है वो यहाँ पर क्या कर दी कि वो खो दी, है ना, या आप ये कह सकते हैं कि थोड़ा सा वो पावर्स जो है वो यहाँ पर कम हो गई। तो वो यहाँ पर क्या है, तो since the mid eighteen century Nawabs and Rajas had seen their power erode. मतलब कि जब आप मिड एटीन सेंचुरी की बात हो रही है, मिड एटीन सेंचुरी की बात अगर हम करेंगे तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि सेवनटीन ज़ीरो वन से लेकर, है ना, एटीन हंड्रेड तक का जो टाइम पीरियड है, ठीक है, इसके बीच में जो टाइम है वो एटीन सेंचुरी में यहाँ पर आएगा। अब मिड सेंचुरी की बात हो रही, मतलब कि सेवनटीन फिफ्टी सेवन में आप सभी को पता है कि बैटल ऑफ प्लासी जो है वो यहाँ पर लड़ी गई, है ना। फिर उसके बाद सेवनटीन सिक्सटी फोर में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बैटल ऑफ बक्सर आपको देखने को मिला। तो काफी सारे इंपॉर्टेंट बैटल्स हैं जिसमें यहाँ पर ब्रिटिशर्स को जीत देखने को मिलती रही। तो इसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि आप ये कह सकते हैं कि जो नवाब्स हैं, नवाब बेसिकली यहाँ पर क्या है कि जो आपको यहाँ पर मुस्लिम रूलर्स यहाँ पर देखने को मिल रहे थे और जो राजाज यहाँ पर थे उनकी जो पावर है वो लगातार इरोड हो रही थी। इरोड होना मतलब यहाँ पर क्या होता है कि उनकी पावर लगातार यहाँ पर आपको कम होती हुई दिखाई दे रही थी। So they had gradually lost their authority and honour. मतलब उनके पास जो भी यहाँ पर अपने सब्जेक्ट होते थे, सब्जेक्ट का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जिस पर्टिकुलर स्टेट में वो यहाँ पर रूल करते थे वहां के जो लोग हैं, है ना, उनके ऊपर जो उनकी अथॉरिटी थी वो लगातार कम हो रही थी और साथ ही साथ जो यहाँ पर सम्मान था, जो ऑनर था, वो भी आपको यहाँ पर क्या हो रहा था कि कम होता हुआ देखने को मिल रहा था। ठीक है, तो ये चीज भी आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। Residents had been station in many courts, the freedom of the rulers reduced, their armed forces disbanded and their revenues and the territories taken away by stages. मतलब आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि काफी सारी प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिली। जैसे आप ये कह सकते हैं कि जो भी रेसिडेंट्स हैं, ठीक है, उनको अलग अलग तरीके के कोर्ट्स वगैरह में यहाँ पर स्टेशन किया गया, रखा गया, ठीक है। फिर उसके बाद जो फ्रीडम थे रूलर्स के वो यहाँ पर आपको रिड्यूस होते हुए दिखाई दिए, है ना। मतलब जो रूलर्स यहाँ पर थे वो अपनी लिबर्टी यहाँ पर जो है वो सही तरीके से यूटिलाइज नहीं कर पा रहे थे। साथ ही साथ यहाँ पर क्या था कि जो आर्म्ड फोर्सेस थी वो यहाँ पर डिसबैंडेड यहाँ पर हो गई, ठीक है। उनकी आर्म्ड फोर्सेस को जो है वो पूरी तरीके से खत्म किया गया, क्योंकि आपको पता है कि सब्सिडरी अलायंस के बारे में हमने बात करी थी, है ना। ब्रिटिशर्स ये चाहते थे कि जो भी यहाँ पर राजा वगैरह हैं उनके पास जो आर्मी की सर्विसेज देंगे वो ब्रिटिशर्स यहाँ पर देंगे, और उनके जो रिवेन्यूज यहाँ पर थे, जो टेरिटरीज वगैरह थी, वो भी यहाँ पर क्या कर दी गई, वो भी यहाँ पर ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर अपने कब्जे में लेना यहाँ पर स्टार्ट कर दिया था। तो ओवरऑल अगर यहाँ पर कहेंगे कि जिन चीजों के बेसिस पे, है ना, कोई अपनी अथॉरिटी जो है वो यहाँ पर प्रूव कर सकता है, वो सब चीजें यहाँ पर क्या हो रही थी कि लगातार आपको कम होती हुई दिखाई दे रही थी। और ये किनके साथ हो रहा था, मिड एटीन सेंचुरी में जो भी राजा थे, चाहे जो भी नवाब थे, उनको अगर हम देखेंगे तो वो यहाँ पर क्या है कि लगातार उनकी पावर जो है वो कम हो रही थी। क्यों? क्योंकि ब्रिटिशर्स का जो एक्सपेंशन है वो यहाँ पर हो रहा था, उनकी अलग अलग तरीके की जो पॉलिसीज थी उससे वो लोगों के ऊपर, राजा के ऊपर, नवाब के ऊपर, उनके सब्जेक्ट्स के ऊपर, उनकी टेरिटरी के ऊपर, आप ये कह सकते हैं कि पूरी तरीके से जो है उनका कंट्रोल यहाँ पर देखने को मिलता था। तो ये चीज आपको यहाँ पर याद रखनी है कि किस तरीके से ये पूरा का पूरा पॉइंट मैंने आपको यहाँ पर बताया और ये सारी चीजें मैंने आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करी। तो I hope ये सारा पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा।
अब जब पावर्स यहाँ पर इरोड होने लगती हैं तो क्या करते हैं कि हम परेशान होने लगते हैं। तो उस टाइम पीरियड पर जो रूलिंग क्लास यहाँ पर थी, जो राजा थे, नवाब थे, उनकी जो फैमिलीज यहाँ पर थी, उन्होंने ये सोचा कि भाई ब्रिटिशर्स की जो पावर है वो लगातार यहाँ पर एक्सपेंड हो रही है, है ना, और उससे क्या हो रहा है कि हमारी अथॉरिटी जो है वो यहाँ पर कम होती हुई आपको दिखाई दे रही है। तो अब यहाँ पर प्रॉब्लम जो है वो देखने को ये मिली कि यार हमको कुछ नेगोशिएशंस जो है वो यहाँ पर करने पड़ेंगे, है ना, नेगोशिएशंस करने पड़ेंगे। इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि हम ब्रिटिशर्स से जो है वो यहाँ पर किसी तरीके की बात कर लेते हैं, और जब ब्रिटिशर्स से हम यहाँ पर बात करेंगे तो आप यहाँ पर ये कह सकते हो कि जो भी यहाँ पर कंपनसेशन वगैरह होगा वो हमको मिल जाएगा और हमारी अथॉरिटी जो है वो यहाँ पर प्रोटेक्टेड रहेगी। इस तरीके से जो है वो रूलिंग क्लास ने सोचा कि हम ब्रिटिशर्स के साथ जो है वो नेगोशिएशन यहाँ पर करें। So many ruling families try to negotiate with the company to protect their interest. अपने इंटरेस्ट को, अपनी अथॉरिटी को, अपनी लिबर्टी को, ठीक है, अपना जो पावर है उसको मेंटेन करने के लिए जो रूलिंग क्लास है उसने यहाँ पर ये सोचा कि हम यहाँ पर ब्रिटिशर्स के साथ नेगोशिएशन यहाँ पर करेंगे। जैसे एक एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया रानी लक्ष्मीबाई जी का। रानी लक्ष्मीबाई जी जो थी वो झांसी से थी, और यहाँ पर क्या हुआ कि इनके जब हस्बैंड की यहाँ पर डेथ हुई, ठीक है, जब इनके हस्बैंड की यहाँ पर डेथ होती है तो उस टाइम पीरियड पर क्या है कि इनका कोई यहाँ पर जो है वो बेटा नहीं होता है, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जैसे अगर आपका कोई किंगडम है, है ना, और अगर किंगडम के जो राजा है उनकी डेथ हो जाती है तो उनका जो बेटा होगा वो किंगडम को यहाँ पर संभालेगा। तो यहाँ पर क्या हुआ था कि जो रानी लक्ष्मीबाई जी हैं, ठीक है, उनके बेटे की जो रियल बेटा था उनका, उसकी डेथ यहाँ पर हो गई थी, लेकिन उनको पता था कि भाई अगर किंगडम को आगे बढ़ाना है तो इनके हस्बैंड की डेथ के बाद जो है मुझे क्या करना पड़ेगा, किसी को जो है अडॉप्ट करना पड़ेगा। तो इन्होंने अडॉप्ट किया, है ना, एक जो बच्चा जो आपको ये फोटो में देखने को मिल रहा है इसको यहाँ पर क्या किया इन्होंने अडॉप्ट किया। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम ये हुई कि ब्रिटिशर्स ने मना कर दिया कि भाई हम लोग जो है वो आप ये कह सकते हैं कि आपका वारिश जो आपका रियल बेटा होगा उसको हम यहाँ पर कंसीडर करेंगे, ठीक है, अदरवाइज जो एडॉप्टेड है उसको हम कंसीडर नहीं करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पर ये हम कौन सी पॉलिसी के बारे में बात कर रहे हैं, ये हम डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। डलहौजी ने जो है वो यहाँ पर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स स्टार्ट किया था, उसमें ये बोला था कि अगर मान लीजिए कि कोई लीगल हेयर नहीं होगा, है ना, जैसे मैं राजा, ठीक है, तो मेरा बेटा राजा बनेगा और रियल बेटा होना चाहिए, एडॉप्टेड नहीं चलेगा। अगर एडॉप्टेड है तो फिर वहां पर क्या करेंगे, ब्रिटिश जो है उसका कंट्रोल उस पर्टिकुलर किंगडम का अपने हाथ में ले लेंगे। तो झांसी के केस में भी यही हो रहा था। तो बेसिकली आप ये कह सकते हैं कि रानी लक्ष्मीबाई जी ने यहाँ पर उनको जो है वो नेगोशिएशन किस तरीके से किया कि भाई अगर मेरा यहाँ पर कोई रियल बेटा नहीं है तो एडॉप्टेड सन जो है उसको यहाँ पर मेरा वारिश माना जाए और किंगडम की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको यहाँ पर क्या करो, आप उसको लीगल मानो। इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल दिया गया नाना साहब जी का। नाना साहब जी जो थे ना वो पेशवा बाजीराव टू है ना, पेशवा बाजीराव टू जो है, ठीक है, उनके एडॉप्टेड सन थे। तो इन्होंने यहाँ पर ये बोला कि भाई पेशवा बाजीराव टू, ठीक है, जो इनको पेंशन यहाँ पर मिलती थी, जब इनकी डेथ यहाँ पर हो गई है, ठीक है, जब इनकी डेथ हो गई है तो इनकी पेंशन जो है वो नाना साहब को मिलनी चाहिए। तो इस तरीके से आप ये कह सकते हैं कि दो एग्जाम्पल आपको दिए गए हैं जिसमें जो ब्रिटिश हुकूमत थी उसके साथ जो रूलिंग फैमिलीज आपको देखने को मिलेगी उनके बीच में आपको नेगोशिएशंस यहाँ पर देखने को मिलते थे।
ठीक है, कि भाई इनकी डेथ के बाद मुझे पेंशन दो और जो मैंने यहाँ पर सन को अडॉप्ट किया है उसे आप यहाँ पर क्या करो कि उसे जो है है ना, उसे आप लीगल हेयर जो है वो यहाँ पर कंसीडर करो, मतलब मेरा वारिस यहाँ पर मानो। लेकिन ब्रिटिशर्स क्या थे, ब्रिटिशर्स का जो एक्सपेंशन है वो बहुत बड़े स्केल पर हो रहा था। ब्रिटिशर्स को नई नई जीत यहाँ पर देखने को मिल रही थी। उन्होंने battle of Plassey, battle of Buxar, है ना, और भी अलग अलग तरीके की दीवानी राइट्स बंगाल में देखोगे, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर जीती थी। तो उनको लग रहा था कि हम बहुत सुपीरियर हैं, है ना, हमारे पास यहाँ पर क्या है कि मिलिट्री पावर जो है वो एकदम खतरनाक है, तो हमें किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इन्होंने क्या किया कि जो भी इस तरीके के नेगोशिएशन यहाँ पर थे, ठीक है, उसको इन्होंने क्या कर दिया, उसको बिल्कुल मना कर दिया कि भाई हम इसको जो है वो कंसीडर नहीं करने वाले हैं। फोटो में देख सकते हैं नाना साहब जी हैं और यहाँ पर ऊपर वाली फोटो में देखेंगे तो ये आपको रानी लक्ष्मीबाई जी जो है वो यहाँ पर देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसमें रूलिंग फैमिलीज ने डिसाइड किया था कि हम ब्रिटिशर्स के साथ जो है नेगोशिएशंस यहाँ पर करेंगे। Awadh was one of the last territories to be annexed. ठीक है, अवध जो है वो जैसे आज के टाइम पीरियड पर यू पी वगैरह वाला जो रीजन आपको देखने को मिलेगा ना, वो यहाँ पर क्या है कि वो आपको अवध रीजन देखने को मिलता था। तो ये कुछ लास्ट टेरिटरीज में यहाँ पर थी जिसको एनेक्स किया गया था। मतलब अवध वगैरह में क्या है कि थोड़ा सा इनको टाइम लगा उसको एनेक्स करने में, और कुछ लास्ट जो टेरिटरीज इन्होंने यहाँ पर एक्वायर करी थी उनमें अवध का नंबर आता है। अठारह सौ एक में क्या हुआ था, एक सब्सिडरी अलायंस यहाँ पर चला, was imposed on Awadh and in in eighteen fifty six it was taken over. अब यहाँ पर क्या हुआ कि मैंने आपको बताया था कि सब्सिडरी अलायंस लॉर्ड वेलेजली जो है उन्होंने यहाँ पर स्टार्ट किया था। उसमें यहाँ पर यह था कि भाई कोई अगर मान लीजिए कि किंगडम है, है ना, तो वहां का राजा जो होगा वो क्या करेगा, अपनी आर्मी नहीं रखेगा, ठीक है, अपनी जो आर्मी है वो यहाँ पर नहीं रखेगा। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि सब्सिडरी अलायंस के तहत जो है अगर आप देखोगे तो उसमें ये बोला गया है कि भाई आप अपनी आर्मी नहीं रखोगे, आपको जो प्रोटेक्शन होगा वो ब्रिटिश आर्मी प्रोवाइड करेगा, लेकिन आपको ब्रिटिश आर्मी को मेंटेन करने के लिए कुछ पैसे वगैरह जो है वो यहाँ पर देने पड़ेंगे। तो सब्सिडरी अलायंस में यहाँ पर ये है। तो सब्सिडरी अलायंस जो है अठारह सौ एक में क्या किया गया, अवध के ऊपर जो है वो इम्पोज किया गया कि भाई अवध की खुद की कोई आर्मी नहीं होगी, ब्रिटिश आर्मी जो है उनको यहाँ पर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी। लेकिन अठारह सौ छप्पन में यहाँ पर क्या कर दिया गया कि ये सब्सिडरी अलायंस जो इम्पोज किया गया था उसको यहाँ पर टेक ओवर कर लिया गया, मतलब कि समाप्त कर दिया गया। गवर्नर जनरल यहाँ पर Dalhousie declared that the territory was being misgoverned and British rule was needed to ensure proper administration. अब इसको टेक ओवर करने की बात यहाँ पर क्यों आई होगी, क्योंकि इनको समझ में आ गया कि भाई अवध में क्या है कि हम मिलिट्री तक यहाँ पर सीमित रहेंगे तो काम नहीं बनेगा। तो इन्होंने यहाँ पर क्या एलिगेशंस लगाए कि भाई जनरल डलहौजी ने यहाँ पर यह बोला कि यहाँ पर जो भी पूरा का पूरा यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन है वो कैसा है, वो मिसगवर्न्ड है, है ना। मिसगवर्न्ड का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर जो गवर्नेंस है वो यहाँ पर सही तरीके से नहीं है। और इन्होंने यहाँ पर ये बोला कि and British rule was needed to ensure proper administration, मतलब प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन अगर हमको यहाँ पर करना है तो अवध में जो ब्रिटिश रूल है वो यहाँ पर होना चाहिए। तो इस तरीके की बात किसने करी, ये गवर्नर जनरल डलहौजी ने करी। That is why they have decided कि अठारह सौ छप्पन में हम यहाँ पर सब्सिडरी जो अलायंस है उसको यहाँ पर खत्म कर देते हैं।
The company even began to plan how to bring the Mughal dynasty to an end. मतलब यहाँ पर क्या हो गया कि अब जब तक मुगल्स का यहाँ पर रूल चल रहा था तो अब कंपनी को ये भी समझ में आने लग गया कि अगर हमको अपनी यहाँ पर सुपेरियरिटी जो है वो यहाँ पर अच्छी तरीके से स्टेब्लिश करनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, जो मुगल शासन है है ना, उसको यहाँ पर पूरी तरीके से समाप्त करना पड़ेगा। तो इसीलिए उन्होंने यहाँ पर क्या किया है, उन्होंने ये प्लान किया कि हमें जो है ये मुगल डायनेस्टी जो है इसको यहाँ पर पूरी तरीके से समाप्त करना पड़ेगा। So the name of Mughal king was removed from the coins minted by the company. मतलब यहाँ पर क्या होता था कि पहले जो कंपनी यहाँ पर कॉइन्स बनाती थी उसमें क्या होता था कि जो भी यहाँ पर मुगल आपको यहाँ पर सेना मतलब मुगल जो यहाँ पर रूलर आपको देखने को मिलते थे या मुगल किंग जो देखने को मिलते थे, उस कॉइन में यहाँ पर क्या होता था कि वो नाम लिखा रहता था उनका। लेकिन अब क्या है कि उन्होंने ये बोल दिया कि भाई मुगल डायनेस्टी को हमको समाप्त करना है, तो अब उन्होंने यहाँ पर क्या किया कि कंपनी के द्वारा जो भी कॉइन्स वगैरह यहाँ पर मिंट होते थे ना, उसमें से क्या किया इन्होंने, उसके उनके जो यहाँ पर जो मुगल किंग होते थे उनके नाम यहाँ पर हटा दिए। मतलब उनका जो आप ये कह सकते हैं कि अस्तित्व जो है, उनकी जो पावर है, उसको डिग्रेड करने की यहाँ पर कोशिश करी गई। पहले कॉइन्स में इनके नाम आते थे, है ना, लेकिन कंपनी ने डिसाइड किया कि अब इनको खत्म करना है तो सबसे पहले क्या करो कि कॉइन से इनका नाम हटाओ, तब कहीं जाकर हम ये चीजें यहाँ पर कर पाएंगे। फिर क्या हुआ कि अठारह सौ उनचास में गवर्नर जनरल जो आपको डलहौजी यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अच्छा, ये गवर्नर जनरल है, इनका नाम है डलहौजी साहब, ठीक है, तो आप ये देख सकते हैं इनकी फोटो में। अब यहाँ पर क्या हुआ, अठारह सौ उनचास में Governor General Dalhousie announce that after the death of Bahadur Shah Zafar the family of the king would be shifted out of the Red Fort and given another place in Delhi to reside in. मतलब कि अठारह सौ उनचास में डलहौजी ने यह भी यहाँ पर अनाउंसमेंट कर दी कि जब बहादुर शाह जफर थे तो जब यहाँ पर क्या होगा कि बहादुर शाह जफर की जब यहाँ पर डेथ हो जाएगी तो क्या करेंगे कि जो मुगल फैमिली थी वो कहाँ रहती थी, वो रेड फोर्ट में रहती थी, तो उनको क्या करेंगे, जो दिल्ली में लाल किला है उससे बाहर निकालेंगे, है ना, और उसके बाद यहाँ पर क्या होगा कि उनको कोई दूसरी जगह यहाँ पर दी जाएगी तो वहां पर वो रहेंगे। तो मतलब आप ये कह सकते हैं कि जहां तक अभी तक ये मुगल रूलर आपको देखने को मिल रहे थे वो लोग वहां पर क्या है, वहां पर नहीं रहेंगे, उनसे बाहर निकालकर उनको दिल्ली में किसी और जगह पर यहाँ पर शिफ्ट किया जाएगा। ये गवर्नर जनरल डलहौजी ने अठारह सौ उनचास में यहाँ पर अनाउंसमेंट करी। अठारह सौ छप्पन में अगर आप देखोगे तो गवर्नर जनरल थे कैनिंग, ठीक है, आप फोटो में देख सकते हैं ये कैनिंग साहब हैं। So Governor General Canning decided that Bahadur Shah Zafar would be the last Mughal king and after his death none of his descendants would be recognized as king. मतलब इन्होंने यहाँ पर अठारह सौ छप्पन में यह भी कह दिया कि गवर्नर जनरल जो कैनिंग साहब है उनका मानना ये था कि अगर हम लोग यहाँ पर कंसीडर करेंगे बहादुर शाह जफर को, तो अठारह सौ उनचास में डलहौजी का क्या ओपिनियन था वो मैंने आपको बता दिया। अठारह सौ छप्पन में कैनिंग ने ये बोला कि भाई हम यहाँ पर क्या है कि बहादुर शाह जफर को जो है वो आखिरी यहाँ पर मुगल मान रहे हैं, ठीक है, मुगल राजा।
तो यहाँ पर क्या होगा कि जब इनकी डेथ यहाँ पर हो जाएगी तो इनके आगे आने वाली जो भी जनरेशन है, है ना, इनके जो भी बच्चे होंगे या जो भी फैमिली मेंबर्स यहाँ पर होंगे, उनको हम किसी को भी राजा की तरह यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं करेंगे, मतलब उनको किंग की तरह यहाँ पर रिकॉग्नाइज नहीं किया जाएगा। They would just be called princes, ठीक है, उनको यहाँ पर केवल क्या बोला जाएगा, उनको केवल आप यहाँ पर जो राजकुमार वगैरह हैं वो यहाँ पर बोलेंगे, बाकी यहाँ पर क्या है कि उनको राजा की तरह यहाँ पर एक्सेप्ट हम नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये बात आपको बताई गई है। फिर उसके बाद जब इसी तरीके से चीजें यहाँ पर आगे बढ़ती रहीं तो अगला जो अब हम हेडिंग यहाँ पर देखेंगे, मैंने आपको हेडिंग बताई थी पॉलिसीज एंड the people के बारे में, और उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं वो यहाँ पर डिस्कस करी। अब अगली सब हेडिंग अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि the peasants and the sepoys, ठीक है, मतलब कि जो किसान थे और जो ब्रिटिश आर्मी में इंडियंस यहाँ पर काम कर रहे थे उनको सिपॉयज यहाँ पर कहा गया है। उसके तहत हम कुछ अलग अलग तरीके की चीजें यहाँ पर समझने वाले हैं। आप चैप्टर को अच्छी तरीके से समझिएगा, चैप्टर समझ में आ जाएगा, क्वेश्चन आंसर के मैं आपको कराऊंगा तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आसानी से हम क्वेश्चन आंसर को यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। लेकिन आप एक बार चैप्टर को अच्छे से समझ लो क्योंकि सेशन अभी स्टार्ट हुआ है, है ना, अभी अगर आप समझ लोगे तो बाद में क्वेश्चंस वगैरह करने में कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होगी, ठीक है। और जितना अच्छा एक्सप्लेनेशन मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ इतना अच्छा आपके स्कूल में भी डिस्कस नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए चीज़ों को अच्छी तरीके से आप समझ लो ताकि ये आप इसको लॉन्ग टाइम तक जो है वो रिटेन कर सको। तो यहाँ पर क्या हुआ, कंट्री साइड, कंट्री साइड का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि मतलब जो गांव वगैरह वाले इलाके थे, है ना, वहां पे क्या हो रहा था कि peasants and zamindars resented the high taxes and the rigid methods of revenue collection, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो किसान यहाँ पर थे और जमींदार का बेसिक मतलब यहाँ पर क्या होता है कि जैसे लैंड ऑनर्स, ठीक है, मतलब जिनके पास यहाँ पर क्या है कि बहुत ज्यादा ज्यादा अमाउंट में जो है वो लैंड आपको देखने को मिल रही है, उनको हम बोलते थे जमींदार। और यहाँ पर क्या है कि जो पीजेंट्स हैं, पीजेंट्स मतलब जो किसान हैं, है ना, उन लोगों में क्या था कि वो अलग तरीके से ही गुस्सा था। मैंने आपको पहले भी बताया था अलग अलग तरीके के सेटलमेंट हमने देखे थे, परमानेंट सेटलमेंट, महलवारी, रैयतवारी, है ना, ये पिछले क्लासेस में हमने पढ़ा हुआ है पिछले चैप्टर्स में। तो यहाँ पर क्या था कि वो लोग जो हैं वो यहाँ पर क्या था कि हाई टैक्सेस की वजह से, है ना, टैक्स इनको बहुत ज़्यादा पे करना पड़ता था। और साथ ही साथ यहाँ पर क्या था कि जो रिजिड रेवेन्यू कलेक्शन था, मतलब जैसे आप यहाँ पर क्या करते थे कि रेवेन्यू कलेक्शन करते थे, उसमें यहाँ पर क्या है कि उसमें कोई मतलब आप ये कह सकते हैं कि बिल्कुल रिजिड मेथड थी, है ना, आपका कोई ओवरऑल प्रोडक्शन हुआ हो ना हुआ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस रिवेन्यू आपको देना है। तो उसकी वजह से यहाँ पर क्या है कि जो पीजेंट्स हैं, जो जमींदार्स हैं, वो काफी ज्यादा आपको यहाँ पर परेशान देखने को मिले। Many failed to pay back their loans to the money lenders and gradually lost the lands, ठीक है, they had tilled for the generations। मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि अगर उनको कोई एग्रीकल्चर वगैरह यहाँ पर करना है तो उनको जो लैंड ऑनर्स होते थे या जो मनी लेंडर्स होते थे उनसे यहाँ पर पैसे लेने होते थे। अब आप उनको क्या करोगे, लोन प्रोवाइड करोगे, लोन लोगे तो आपको लोन वापस भी तो करना पड़ेगा ना। लेकिन अगर मान लीजिए कि आप रिवेन्यू वगैरह देने में इन सब चीज़ों में आपका पूरा पैसा यहाँ पर खर्च हो गया या जो प्रोडक्शन है उस पूरी तरीके से समाप्त हो गई, तो जो मनी लेंडर से आपने पैसे लिए उसको तो वापस नहीं कर पाओगे क्योंकि उसमें इंटरेस्ट भी आपको पे करना पड़ेगा। कभी अगर ओवरऑल प्रोडक्शन भी अच्छा नहीं हो रहा है तब भी यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो इसी वजह से यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि lost the lands they had tilled for the generations। और जब यहाँ पर आप क्या करोगे कि उनके जो अमाउंट आपने यहाँ पर उधार लिया था उसको वापस नहीं करोगे तो जो मनी लेंडर्स हैं वो क्या करेंगे, आपके जो खेत हैं, आपकी जो ज़मीन है, उन पर कब्जा कर लेंगे। तो जहां पर आप जनरेशन से खेती यहाँ पर कर रहे थे, आप ये कह सकते हैं कि वो पर्टिकुलर जो लैंड्स है वो यहाँ पर आपको समाप्त होती हुई दिखाई दी। बात क्लियर हो रही है? तो इस पॉइंट को आपको यहाँ पर समझना है। The Indian sepoys in the employ of the company also had reasons for the discontent. मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये तो मैंने पीजेंट्स के बारे में बता दिया कि पीजेंट्स यहाँ पर क्या थे, जो ब्रिटिशर्स की एग्रीकल्चरल यहाँ पर पॉलिसीज हैं उससे बहुत ज़्यादा दुखी हो गए थे। और इसी तरीके से जो भी यहाँ पर सिपॉयज थे जो कि कंपनी में यहाँ पर काम करते थे, उनके भी अपने अपने रीजन थे जिसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि एक असंतोष की भावना जो है वो यहाँ पर जागृत हुई। सिंपल सी बात यहाँ पर यह है कि अगर मैं आपकी कंपनी में काम कर रहा हूँ तो मुझे सेटिस्फेक्शन यहाँ पर मिलना चाहिए, आपकी पॉलिसीज ऐसी नहीं होनी चाहिए जिसकी वजह से मुझे किसी भी तरीके का यहाँ पर कोई नुकसान हो। जो इंडियंस यहाँ पर ब्रिटिश आर्मी में काम करते थे उनको यहाँ पर क्या है कि ब्रिटिशर्स की जो अलग अलग तरीके की पॉलिसीज थी ना, उनकी वजह से यहाँ पर क्या है कि डिसकंटेंट, मतलब कि आप ये कह सकते हैं कि उनको बुरा लगता था कि हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। और इसी वजह से अगर आप देखेंगे तो सिपॉयज जो हैं वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा खुश नहीं थे। अब उनके क्या कारण है, है ना, मतलब आपसे ये क्वेश्चन पूछेंगे कि भाई ये बताओ कि जो कंपनी में लोग यहाँ पर काम करते थे, सिपॉयज थे, उनके डिसकंटेंट के कारण क्या है। आप एक बात ये ध्यान रखिएगा कि इस पूरे के पूरे चैप्टर में मैंने अठारह सौ सत्तावन जो रिवॉल्ट है उसका पूरा का पूरा ग्राउंड मैं आपको बता रहा हूँ, है ना, कि मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स ने एक्सपेंशन यहाँ पर किया, है ना, ठीक है भाई एक्सपेंशन समझ में आ रहा है, लेकिन अठारह सौ सत्तावन तक ऐसी क्या सिचुएशन बन गई कि लोगों ने यहाँ पर क्या कर दिया कि एक रिवॉल्ट कर दिया, है ना, कि भाई हमें क्या करना है, हमें जो है वो परिवर्तन करना है, हम चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो ऐसा क्या हुआ, अब इस चीज़ के बारे में जो है वो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि ग्राउंड रियलिटी क्या थी, पीजेंट्स किस तरीके से परेशान थे, सिपॉयज जो हैं वो किस तरीके से परेशान थे। केवल ये नहीं था कि वो कार्ट्रिज था, है ना, उसमें फैट और जो भी यहाँ पर पिग वगैरह है, ठीक है, उसकी यहाँ पर जो आप ये कह सकते हैं कि चर्बी यूज करी गई थी, उसको मुंह से काटना था, इस वजह से नहीं, और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी जिनकी वजह से लोग यहाँ पर परेशान थे। और फिर क्या होता है कि वो बूंद बूंद से घड़ा भरता है, है ना, इसी तरीके से छोटी छोटी इवेंट्स होते हैं जिनकी वजह से क्या होता है कि बहुत गुस्सा निकल कर आता है, और वो गुस्सा जो था वो अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट में आपको यहाँ पर देखने को मिला। बात क्लियर हो गई? तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर समझना है। अब अगर हम देखेंगे so they were unhappy about their pay allowances and condition of service, मतलब उनको जितनी भी यहाँ पर ये सैलरी मिलती थी, है ना, जैसे अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर क्या है कि जो सैलरी आपको देखने को मिल रही है, जो भी अलाउंसेस होते थे, अलाउंसेस मतलब आप ये कह सकते हैं कि बोनस टाइप के, है ना, जो आपको मिलते थे, और जिस तरीके से सर्विस की कंडीशन थी भाई कि आपको इतने बजे आना पड़ेगा, है ना, इतने बजे करोगे, लंच का टाइम इतने बजे ही रहेगा, कभी लेट नहीं होना है, अगर आप बिना बताए गायब करोगे तो आपको निकाल देंगे, तीन दिन की छुट्टी मिलेगी, उसके बाद पैसे कटेंगे, ये क्या है, ये कंडीशन ऑफ सर्विस होती है। इसी तरीके से अगर ब्रिटिश आर्मी में आप काम करते थे, कंपनी की आर्मी में काम करते थे, तो उनकी भी कंडीशंस ऑफ सर्विस होती थी, जिनकी वजह से यहाँ पर क्या है कि जो इंडियन सिपाहीज यहाँ पर ब्रिटिश आर्मी में थे उनको यहाँ पर खुशी नहीं मिलती थी कि यार ये तो गड़बड़ है। Some of the new rules moreover violated their religious sensibilities and belief. और मतलब आप ये कह सकते हैं कि कुछ रूल्स तो ऐसे थे जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि उनके धर्म के ऊपर जो है वो यहाँ पर क्वेश्चन आ गया, है ना। मतलब उनके धर्म के ऊपर, जो धर्म को वो मानते थे, है ना, उनकी जो रिलीजियस सेंसिबिलिटीज आपको देखने को मिलेंगी, है ना, उसको भी उन्होंने यहाँ पर वायलेट कर दिया। तो अब इंडियंस के लिए तो धर्म तो बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, और अगर आप यहाँ पर क्या करोगे कि धर्म को वायलेट करोगे तो ऑब्वियसली इंडियंस के बीच में एक डिसकंटेंट की भावना आपको देखने को मिलेगी, और इसी वजह से यहाँ पर ये चीजें ऑलरेडी हो रही थी। अठारह सौ चौबीस में अगर आप देखोगे, the sepoys were told to go to Burma. Burma मतलब बर्मा जो है वो यहाँ पर किसका नाम है, ये म्यांमार का नाम है। आज के टाइम पीरियड पर म्यांमार हम देखते हैं ना, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताओगे कि म्यांमार की राजधानी यहाँ पर क्या है, ठीक है। मैं चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस क्वेश्चन का आंसर दें। बाकी मैं आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन ये बता देता हूं कि म्यांमार जो है, ठीक है, इसमें हमारे चार इंडियन स्टेट हैं जो म्यांमार के साथ बॉर्डर को टच करते हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। ये चार स्टेट हैं जो बॉर्डर को टच करते हैं। और अगर हम म्यांमार की बॉर्डर के बारे में बात करेंगे तो म्यांमार की बॉर्डर की प्रोटेक्शन की जो जिम्मेदारी होती है वो आसाम राइफल्स की होती है। आसाम राइफल्स जो है ये भारत की ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स आपको देखने को मिलती है, ठीक है। तो इस पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। सो अठारह सौ चौबीस में सिपाहीज को बोला गया कि आपको क्या करना है कि बर्मा जाना है by the sea route to fight for the company. मतलब कि आप समुद्र से जो है वो यहाँ पर कैसे जाओगे, आप बर्मा जाओगे और कंपनी के लिए आपको लड़ाई लड़नी है। They refuse to follow the order though they agree to go by the land route. मतलब यहाँ पर क्या कर दिया उन्होंने, बोल दिया कि हम जो है समुद्र के रास्ते नहीं जाएंगे, है ना। लेकिन उन्होंने ये भी बताया कि लैंड रूट से जाने में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लैंड रूट से जो है वो यहाँ पर चले जाएंगे, लेकिन हम सी रूट को यहाँ पर फॉलो नहीं करेंगे, ठीक है। ये बात जो है वो उन्होंने यहाँ पर क्या कर दिया, एकदम क्लियर कट जो है वो यहाँ पर बता दिया। मतलब they agree to go by the land route. उन्होंने ये बोला कि हम लैंड रूट से जाएंगे, सी रूट से नहीं जाएंगे। अब क्वेश्चन ये आ रहा होगा कि मतलब शिप की जर्नी तो बहुत अच्छी है, है ना भाई, जहाज पे बैठ के जाओ, क्या प्रॉब्लम है, ये शिप के लिए क्यों मना कर रहे थे, लैंड से तो जाने के लिए रेडी थे। तो यहाँ पर क्या है कि उस टाइम पीरियड पर हमारे जो रिलीजियस बिलीफ थे, जो धार्मिक आस्था थी, हमने जो चीज़ें यहाँ पर सीखी थी, जो हमारे एंसेस्टर्स हमको सिखा रहे थे, वो अलग तरीके की थी। यहाँ पर बोला जा रहा है कि those days many people in the country believe that if they cross the sea they would lose their religion and caste. मतलब यहाँ पर ये बोला गया है कि अगर आप समुद्र को जो है वो यहाँ पर क्रॉस करते हो या समुद्र में अगर आप ट्रेवल करते हो, एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचते हो, तो आप अपना धर्म, अपनी जाति जो है वो यहाँ पर खो दोगे। और इसी वजह से यहाँ पर जो इंडियन सोल्जर्स कंपनी की आर्मी में यहाँ पर देखने को मिल रहे थे, उन्होंने यहाँ पर यह मना कर दिया कि भाई हम नहीं जाएंगे, है ना, सी रूट से नहीं जाएंगे, लेकिन हम लैंड रूट से अगर आप भेजोगे तो हम यहाँ पर चले जाएंगे, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर बताई गई। So they were severely punished. अब अब इन्होंने क्या किया कि जब इन्होंने मना कर दिया तब इनको क्या है कि पनिशमेंट यहाँ पर दी गई, कैसे तुम्हारी कैसे हिम्मत हो गई, तुमने हमारी बात कैसे टाल दी भाई, है ना। तो इस तरीके से क्या किया गया, इनको जो है वो पनिशमेंट दी गई। And since the issue did not die down, ठीक है। In eighteen fifty six the company passed a new law, है ना। लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि इस तरीके की प्रॉब्लम जब एक बार यहाँ पर स्टार्ट हो गई है तो वो स्टार्ट ही हो गई है, फिर तो उसको रोक नहीं सकते हो ना। तो जो आगे के सोल्जर्स आए उन्होंने भी इसी तरीके की कंडीशन यहाँ पर लगाई। तो कंपनी को यहाँ पर ये लगा कि एक काम करते हैं, एक नियम बना देते हैं। तो एटीन फिफ्टी सिक्स में कंपनी ने एक नया नियम बनाया which stated that every new person who took up employment in the company's army had to agree to serve overseas if required. मतलब इन्होंने क्या कर लिया, आपसे जो है एक बॉन्ड यहाँ पर साइन करवा लेना है। इन्होंने बॉन्ड में क्या लिख दिया कि भाई अगर आप कंपनी की आर्मी में काम करना चाहते हो तो अगर मान लीजिए ओवरसीज, मतलब जैसे बर्मा हो गया या दूसरी जो जगह होती है जो भारत के बाहर है, तो वहां पर क्या करना पड़ेगा, वहां पर आपको सर्विस देनी पड़ेगी और जब हम आपको कहेंगे तब आपको सर्विस के लिए जाना पड़ेगा। इस तरीके का एक बॉन्ड जो है इन्होंने यहाँ पर बना लिया, मतलब एक कानून के माध्यम से इस बात को जो है मंजूरी दे दी कि इसी तरीके से ये चीजें यहाँ पर होंगी। Sepoys also reacted to what was happening in the countryside. अब यहाँ पर क्या हुआ, ये तो मैंने आपको एक पॉइंट बता दिया। अब जो कंट्री साइड में यहाँ पर हो रहा था, जो पीजेंट्स थे, है ना, जो आपको मनी लेंडर्स देखने को मिल रहे थे, जो लैंड ऑनर्स यहाँ पर देखने को मिल रहे थे, जमींदार्स देखने को मिल रहे थे, तो उनके साथ जो वहां पर चीजें हो रही थी ना, उनका भी इंपैक्ट जो है वो सिपाहियों के ऊपर पड़ा। इसका कारण क्या है, many of them were peasants and had families living in the village. अब कोई अगर मान लीजिए कि आर्मी में काम कर रहा है तो ऐसा तो है नहीं कि सब लोग आर्मी में ही होंगे। उनके ज्यादातर जो फैमिली मेंबर्स थे अगर आप देखोगे तो वो गांव में थे, गांव में खेती वगैरह करते थे, तो उनके फैमिली मेंबर्स के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ रहा था। अभी उनके फैमिली मेंबर के ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा तो ऑब्वियसली उनके बेटे के ऊपर जो है वो भी इंपैक्ट पड़ेगा। तो इसलिए यहाँ पर क्या हो रहा था, उनकी फैमिलीज जो थी वो पीजेंट्स फैमिलीज थी और वो लोग गाँव में रहते थे। So the anger of the peasants quickly spread among the sepoys, है ना। जब भी यहाँ पर क्या होता था कि इनको देख, देखने को मिलता था, इनको सुनने को मिलता था कि गाँव में इस तरीके की कंडीशन यहाँ पर हो गई है, या इनके लोगों के साथ यहाँ पर बातचीत होती थी, है ना, फोन तो नहीं थे उस टाइम पीरियड पर, लेटर वगैरह या कुछ भी जिसी भी तरीके से यहाँ पर बात हो रही है। तो जब सिपाहियों को यहाँ पर यह पता चला कि यार मतलब वहां पर क्या हो रहा है कि गांव में स्थिति बहुत गंभीर है, है ना, बहुत दुखी है लोग, है ना, बहुत ज्यादा एंग्री यहाँ पर है, तो उनका जो एंगर है वो यहाँ पर क्या हुआ कि सिपाहियों के बीच में भी ट्रांसफर यहाँ पर होने लगा। कंडीशन समझ रहे हो आप? यहाँ पर क्या है कि ये मैं जो है ना एक पूरा का पूरा जो रिवॉल्ट है वो यहाँ पर प्रिपेयर करवा रहा हूँ, है ना, ताकि आपके मन में भी जो है वो यहाँ पर क्या है कि ब्रिटिश पॉलिसीज के अगेंस्ट आपके मन में भी गुस्सा आए और उसके बाद यहाँ पर क्या है कि जो अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट हो उसमें आप भी तलवार लेके पहुंच जाओ। समझ में आ रहा है सबको ना? तो इसी तरीके से ये सारे के सारे पॉइंट जो है ना ये आपको समझना है। तो ये मैंने आपको I hope ये समझा दिए हैं, है ना, कि पीजेंट्स के बीच में और सिपाहीज जो हैं उनके बीच में यहाँ पर क्या प्रॉब्लम्स थी और किस तरीके की वो प्रॉब्लम्स निकलकर सामने आई, है ना। आपको लग रहा होगा कि सर मेन रीजन तो आपने बताया नहीं, वो कार्ट्रिज वाला, है ना, जिसको हम हिंदी में कारतूस कहते हैं, तो उसके बारे में तो आपने जानकारी दी नहीं, ठीक है। तो बिल्कुल चिंता मत करिए, ठीक है, सब्र करिए थोड़ा, ठीक है, अभी बताते हैं हम आपको, ठीक है। चलिए तो अब बात करेंगे रिस्पॉन्स टू रिफॉर्म्स। अब यहाँ पर क्या है कि ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर यह सोचा कि भाई अगर हमें भारत में क्या करना है कि अगर यहाँ पर हमको रूल अच्छी तरीके से करना है, ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, अच्छी तरीके से जो है वो रिफॉर्म्स भी यहाँ पर करने पड़ेंगे, ठीक है। मतलब रिफॉर्म्स का मतलब यहाँ पर क्या है कि बदलाव करने पड़ेंगे, है ना। अब जैसे मान लीजिए कि अगर बदलाव नहीं करेंगे तो क्या होगा कि ब्रिटिशर्स की जो पावर है वो यहाँ पर आपको कम होती हुई दिखाई देगी ना। अभी तक जैसे पहले एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा था उसी तरीके से करेंगे तो ब्रिटिशर्स जो बाकी के रूलर्स हैं उनको जो है डिस्प्लेस कैसे करेंगे, और इसीलिए यहाँ पर ये बोला गया कि भाई रिफॉर्म्स जो हैं वो यहाँ पर करने पड़ेंगे। The British believe that Indian society had to be reform, मतलब ब्रिटिशर्स को ये लगता था कि भारतीय सोसाइटी जो है उसमें यहाँ पर रिफॉर्म की बिल्कुल जरूरत है। Laws were passed to stop the practice of sati and encourage the remarriage of widows. ठीक है, भारत में क्या है कि भारत में एक ये बहुत बुरी प्रथा थी जो यहाँ पर चलती थी, जिसमें अगर आप देखेंगे तो सती प्रथा के बारे में बात हो रही है। सती प्रथा को खत्म करवाने में एक रिफॉर्मर थे जिनकी फोटो आपको देखने को मिल रही है, इनका नाम है श्री राजा राम मोहन राय। सती प्रथा में बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि मान लीजिए कि कोई एक कपल है, ठीक है, एक हस्बैंड है एक वाइफ है, तो हस्बैंड की अगर मान लीजिए कि किसी भी तरीके से यहाँ पर डेथ होती है तो यहाँ पर क्या होगा कि उसकी जो वाइफ है ना वो यहाँ पर क्या करेगी, वो भी अपने आप को जो है वो मार लेगी, जैसे आग वगैरह में, कुएं वगैरह में है ना, वो भी यहाँ पर गिरकर अपनी जान दे देगी। तो ये चीज़ जो है वो यहाँ पर क्या है, ये है सती प्रथा। ठीक है, आप लोगों ने वो पद्मावती मूवी भी देखी होगी, है ना, रानी पद्मावती जी के बारे में आपने सुना होगा, तो जिसको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, सती प्रथा में अगर आप देखेंगे तो जौहर कर लिया, ठीक है, तो वो वही चीज़ होती है। तो इस तरीके की जो पॉलिसीज है ना, इनको ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर खत्म किया था। दूसरी बात, remarriage of widows. Remarriage of widows के लिए ना इनका बहुत ज्यादा योगदान है। ठीक है, जो दूसरी पर्सनालिटी आपको देखने को मिलेंगे इनका नाम है श्री ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ठीक है, जिनके ऊपर आपने बचपन में स्टोरी पता नहीं पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है, हम लोगों ने पढ़ी थी, ठीक है, जब हम स्कूल में थे। तो ये लोग बोलते थे कि भाई अपना काम खुद करना चाहिए, है ना, स्वावलंबी बनो। स्वावलंबी मतलब खुद से अपना काम यहाँ पर करो, किसी के ऊपर डिपेंडेंट यहाँ पर ना रहो। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर जो है ये भी एक रिफॉर्मर है, राजा राम मोहन राय जी भी एक रिफॉर्मर हैं, और इन्होंने यहाँ पर सती प्रथा के लिए काम किया था, और इन्होंने जो है वो यहाँ पर विडो रीमैरिज के ऊपर यहाँ पर काम किया। ठीक है, तो ये दोनों पॉइंट आपको समझना है। तो यहाँ पर क्या है कि इस तरीके के कानून ब्रिटिशर्स ने बनाए ताकि जो सती का प्रैक्टिस है, जो विडो रीमैरिज है, उसको पूरी तरीके से यहाँ पर खत्म किया जाए। दूसरी बात, अब उसके बाद जो इंग्लिश लैंग्वेज थी, है ना, इंग्लिश लैंग्वेज जो है एजुकेशन में यहाँ पर पूरी तरीके से उसका प्रमोशन यहाँ पर होने लग गया। ठीक है, पहले हमारे यहाँ पर इंग्लिश में पढ़ाई नहीं होती थी <laughs> अभी क्या है कि आप भी इंग्लिश में पढ़ रहे हो, मैं भी इंग्लिश में पढ़ा रहा हूँ। तो ये सब चीज़ों का जो प्रमोशन यहाँ पर हुआ था वो किसके द्वारा हुआ, ये ब्रिटिशर्स के द्वारा यहाँ पर हुआ, है ना। ब्रिटिशर्स ये चाहते थे कि इंग्लिश भारत देश में भी जो है वो बड़े स्केल पर यहाँ पर प्रमोट होती हुई आपको दिखाई दे। अठारह सौ तीस के बाद अगर आप देखोगे तो कंपनी ने यहाँ पर अलाउ किया Christian missionaries to function freely in its domain and even own land and property. मतलब क्रिश्चियन मिशनरीज मतलब यहाँ पर कौन से लोग होते हैं जो यहाँ पर ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार यहाँ पर करते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ कि अठारह सौ तीस के बाद कंपनी ने यहाँ पर यह बोल दिया कि जो भी क्रिश्चियन मिशनरीज हैं, जो क्रिश्चियन धर्म का यहाँ पर प्रचार प्रसार करेंगे, लोगों को क्रिश्चियन धर्म जो है वो पालन करवाएंगे, है ना, उसमें जो चीजें हैं उसको प्रमोट करेंगे, तो वो लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि उनको काम करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है, function freely in its domain. जहां पर भी ब्रिटिश रूल आपको देखने को मिल रहा है वहां पर आप बहुत अच्छी तरीके से फंक्शन करो और प्रॉपर्टी वगैरह भी खरीदो, लैंड वगैरह भी खरीदो, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्रिश्चियन जो मिशनरीज हैं अगर आप देखेंगे तो उनको यहाँ पर इस तरीके के जो अधिकार है वो यहाँ पर प्रोवाइड किए गए कि आप लोग आसानी से काम कर सकते हो। अठारह सौ पचास में अगर आप देखोगे तो एक नया लॉ यहाँ पर पास होता है to make conversion to Christianity easier. मतलब आप ये कह सकते हैं कि अगर आप अपना धर्म परिवर्तन करके ईसाई जो धर्म है या जो क्रिश्चियन धर्म है उसको यहाँ पर स्वीकार करोगे तो यहाँ पर क्या होगा कि जो कानून होगा वो आपके लिए बहुत आसान कर दिया गया है ना। मतलब अगर आप धर्म परिवर्तन यहाँ पर करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्या है कि आपके लिए जो कानून की व्यवस्था की गई है वो बहुत आसान है, ठीक है। आप क्रिश्चियन धर्म जो है वो बहुत आसानी से यहाँ पर जो है वो यहाँ पर जो है वो कन्वर्ट हो सकते हो, मतलब मान सकते हो उसके बारे में। This law allowed an Indian who had converted to Christianity to inherit the property of his ancestor. मतलब यहाँ पर क्या है कि इसमें ब्रिटिशर्स ने क्या है कि एक लालच यहाँ पर यह भी दे दिया कि अगर आप क्रिश्चियन धर्म को जो है वो यहाँ पर स्वीकार करते हो तो यहाँ पर क्या होगा कि आपको ये अधिकार दे दिया गया है कि भाई आपके जो पूर्वज हैं, एंसेस्टर्स मतलब आपके पूर्वज, उनकी जो प्रॉपर्टी है उसको आप इनहेरिट कर सकते हो, मतलब कि उसको आप उसके ऊपर जो है मालिकाना हक आपका यहाँ पर हो जाएगा अगर आप क्या करोगे, क्रिश्चियन धर्म में खुद को कन्वर्ट कर लोगे तब। तो इससे यहाँ पर क्या हो रहा है, क्रिश्चियन मिशनरीज क्यों आए थे भाई, क्रिश्चियन धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए। ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज क्या थी, इसी तरीके की पॉलिसीज थी। और उन्होंने कानून में यहाँ पर यह बना दिया कि अगर इंडियन जो कन्वर्ट होंगे क्रिश्चियनिटी में वो अपने एंसेस्टर्स की प्रॉपर्टी जो है उसको यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि इनहेरिट यहाँ पर कर सकते हैं। मैनी इंडियन, अब ये सब चीजें यहाँ पर हो रही थी, मतलब रिफॉर्म्स यहाँ पर किए गए। कौन कौन से रिफॉर्म्स किए गए ये पॉइंट के माध्यम से मैंने आपको सारी चीजें यहाँ पर समझा दी हैं। अब अगली बात देखेंगे, many Indians began to feel that Britishers were destroying their religion, their social customs and their traditional way of life. अब आपको भी लग रहा होगा कि मतलब ये क्या बकवास चल रही सर, है ना, मतलब ब्रिटिशर्स इसलिए आए थे क्या कि हमें जो धर्म पालन करना है वो करेंगे। आप तो वो उसमें सिविक्स वाली क्लास में पढ़ाते हो कि भाई सर यहाँ पर क्या है कि मतलब फ्रीडम है आपको, आपको जो धर्म मानना है आप वो धर्म मानिए। तो ये कन्वर्ट कन्वर्ट करने के लिए और इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर जो है वो क्यों होने लग गई है ना। तो पहले यही सब चीज़ें होती थी और इसी वजह से क्या हुआ कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने जब हमारा संविधान यहाँ पर बनाया ना, तो उन्होंने इन सब चीज़ों को बेसिस बनाकर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को लिखा है। और इसी वजह से यहाँ पर क्या है कि इन सब चीज़ों को जो है वो प्रमोट अब नहीं कर किया जाता। लेकिन कई सारे इंडियंस थे उस टाइम पीरियड पर भी, उनको ये लगा कि यार मतलब इस तरीके से तो आप हमारा जो यहाँ पर रिलीजन है वो यहाँ पर खत्म कर रहे हो, साथ ही साथ हमारा जो सोशल कस्टम्स है, जो प्रैक्टिसेस हम अभी तक यहाँ पर फॉलो कर रहे थे, सामाजिक जो प्रैक्टिसेस थी हमारी, जिस तरीके से हम काम करते थे उसको खत्म कर रहे हो। हमारा जो ट्रेडिशनल वे ऑफ लाइफ है, जैसे हम अपना अभी तक जीवन यहाँ पर जीते आ रहे थे, उन सब चीजों को आप बर्बाद कर रहे हो। तो इस तरीके की बात यहाँ पर क्या है कि कुछ इंडियंस के दिमाग में जो है उस टाइम पीरियड पर आने लग गई।
There were were of course other Indians who wanted to change existing social practices. लेकिन यहाँ पर क्या है कि दोनों चीजें हैं। अब कई सारी चीजें जो है अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल सही हैं, है ना। सती प्रथा अगर आज के टाइम पीरियड पर हम बात करें कि भाई किसी के हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो उसकी वाइफ को भी यहाँ पर अपने को मौत के घाट उतारना पड़ेगा, तो हमको लगेगा कि यार नहीं ये तो बहुत पुरानी चीज़ है, इस तरीके की चीज़ें नहीं होती हैं। हर इंसान को अपना जीवन जीने का अधिकार है, है ना। उनकी अब यहाँ पर क्या है कि किस्मत में यही लिखा था, है ना, तो वो चीज़ें हो गई। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एक जान के बदले दो जान यहाँ पर जाए। फिर आपको लगेगा कि विडो रीमैरिज, पहले क्या होता था कि जैसे मान लीजिए कि कोई महिलाएं हैं, उनकी शादी हुई है ना, बहुत यंग जनरेशन में ही अगर मान लीजिए कि उनके हस्बैंड की डेथ हो जाती थी तो पूरी जनरेशन जो है उनको यहाँ पर क्या है कि अकेले बीतना बिताना पड़ता था, जो चीज़ें बिल्कुल गलत है। तो विडो रीमैरिज भी यहाँ पर जो है बिल्कुल सही था। तो कुछ चीज़ें ऐसी थी जिसका लोग सपोर्ट करते थे, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी थी जिसके अगेंस्ट में भी लोग आपको देखने को मिलेंगे। तो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, कुछ लोग उसके अगेंस्ट में थे, कुछ लोग ये मानते थे कि यार सोसाइटी में जो सोशल प्रैक्टिसेस यहाँ पर हम फॉलो कर रहे हैं इसमें कुछ परिवर्तन की ज़रूरत है। तो दोनों तरीके के लोग आपको सोसाइटी में उस टाइम पीरियड पर भी देखने को मिलते थे। तो अभी तक हमने जो भी यहाँ पर ये कंटेंट वगैरह दिया हुआ था, ठीक है, जिसमें उस टाइम पर किस तरीके की पॉलिसीज यहाँ पर थी, कैसे क्या चीज़ें हो रही थी, उनके बारे में एक टोटल डिस्कशन जो है ये मैंने आपके साथ यहाँ पर डिस्कस कर लिया है, ठीक है। I hope आपको इस चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर समझ में आई होंगी। कोई भी डाउट अगर होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में यहाँ पर बता सकते हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे through the eyes of the people, है ना। Through the eyes of the people का मतलब यहाँ पर क्या है कि ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो यहाँ पर बन रहा है, है ना, कि अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, रिवॉल्ट यहाँ पर करने वाले हैं। लेकिन लोगों के नज़रिए में यहाँ पर क्या क्या चीज़ें थी, लोग यहाँ पर किस तरीके से क्या कर रहे थे, क्या काम चल रहा था, उसके ऊपर ना आपको दो केस स्टडी यहाँ पर दी गई हैं, है ना। एक केस स्टडी जो है छोटे बॉक्स में ऊपर और एक दूसरी केस स्टडी जो है वो आपको सेकंड बॉक्स में यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो अगर आप उसको रीड करना चाहें तो एक बार रीड कर लो, क्योंकि उसमें क्या है कि उसमें एक्सट्रैक्ट यहाँ पर दिया गया है, बुक से लिया गया है या जो भी यहाँ पर अलग अलग तरीके की चीज़ें उसका पोर्शन दिया गया है। तो उसमें ये बताया गया है कि भाई उस टाइम पीरियड पर किस तरीके की सिचुएशंस जो हैं वो यहाँ पर देखने को मिलती थी। तो दो अलग अलग तरीके के एक्सट्रैक्ट हैं। तो पहला अगर हम देखेंगे तो पहला एक यहाँ पर जो है ये किताब है, इसको बोलते हैं माझा प्रवास, ठीक है। तो माझा प्रवास जो किताब है इसको किसने लिखा है, इसको लिखा है विष्णुभट्ट गोडसे ने, ठीक है। ये किताब याद रखिएगा, एम सी क्यू के ऊपर जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर बन सकता है। सो माझा प्रवास जो है ये विष्णु भट्ट गोडसे ने लिखा है। ये उस टाइम पीरियड की बात हो रही है जब ये अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट यहाँ पर हो रहा था ना, तो लोगों ने यहाँ पर क्या देखा, लोगों का एक्सपीरियंस उस टाइम की सिचुएशन में क्या था, किस तरीके से था, वो चीज़ें यहाँ पर बताई गई। सो माझा प्रवास जो था ये विष्णु भट्ट गोडसे जी की किताब है। ये एक ब्राह्मण थे जो कि महाराष्ट्र के एक विलेज से यहाँ पर बिलोंग करते थे, ठीक है। याद रखिएगा गोडसे भट्ट जी या फिर यहाँ पर विष्णु भट्ट गोडसे आप इनको कह सकते हैं।
He and his uncle had set out to attend a yajna being organised in Mathura. ठीक है, यजना मतलब यज्ञ जो होता है उसको अटेंड करने के लिए ये अपने अंकल के साथ जो है वो निकले थे। और जो यज्ञ होने वाला था वो कहाँ पर होने वाला था, वो मथुरा में यहाँ पर होने वाला था। तो महाराष्ट्र से जो है ये मथुरा जा रहे थे। मथुरा जो है वो आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, मथुरा जो है यूपी में देखने को मिलेगा। ठीक है, फिर दूसरी बात अगर आप देखेंगे, Vishnu Bhatt writes that they met some sepoys on the way who told them that they should not proceed on the journey, है ना। मतलब इन्होंने यहाँ पर ये लिखा है, अपने इस बुक में भी यहाँ पर लिखा है कि इन्होंने यहाँ पर ये बताया कि भाई जब ये लोग मथुरा यहाँ पर जा रहे थे तो इसमें यहाँ पर क्या हुआ कि इनको कुछ लोग यहाँ पर मिले, मतलब कुछ सिपाहीज जो हैं वो यहाँ पर मिले। उन्होंने यहाँ पर ये कहा कि भाई आप इस जर्नी में जो ये मथुरा आप जा रहे हो यहाँ पर मत जाइए, because a massive upheaval was going to break out in three days. मतलब आप ये कह सकते हैं कि कुछ बड़ा जो है है ना वो अगले तीन दिन में यहाँ पर होने वाला है। तो इस तरीके की जो बात थी आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि इनके द्वारा यहाँ पर बताई गई। मतलब आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने अपने इस बुक में जो है ये मेंशन किया हुआ है कि इस तरीके से उस टाइम पर जो सिपाहीज थे वो मुझे बोल रहे थे और मेरे अंकल को बोल रहे थे कि भाई आप लोग यज्ञ करने जा रहे हो या यज्ञ अटेंड करने जा रहे हो तो मत जाओ, क्योंकि तीन दिनों में जो है वो यहाँ पर इस तरीके का कुछ चीज़ जो है वो यहाँ पर होने वाला है। बाकी इसका जो एग्जैक्ट यहाँ पर कंटेंट है ना वो आपकी बुक में लिखा हुआ है, एक बार गो थ्रू कर लोगे आप तो एग्जैक्टली आपको समझ में आ जाएगा कि क्या है। एज सच इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने आपको ये बता दिया कि उस टाइम पीरियड पर जो लोग थे उनका एक्सपीरियंस अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट के पहले यहाँ पर क्या था, किस तरीके की चीज़ें वो देख रहे थे, वो चीज़ें बताई गई हैं। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो सीताराम पांडे जी के बारे में बात करी गई है। Sitaram Pandey was recruited in eighteen twelve as a sepoy in the Bengal native army. ठीक है, तो बंगाल का जो नेटिव आर्मी था उसमें इनका रिक्रूटमेंट जो है वो कब हुआ था, अठारह सौ बारह में, और इनका नाम क्या था, इनका नाम था Sitaram Pandey. He served the English for forty eight years और इनकी यहाँ पर क्या है कि अठारह सौ साठ में जो है वो यहाँ पर रिटायरमेंट होती है। बंगाल में जो है ब्रिटिश का रूल यहाँ पर आ गया था, है ना, तो अठारह सौ बारह से लेकर अठारह सौ अड़सठ अठारह सौ साठ तक अड़तालीस इयर्स में अगर आप देखोगे तो इन्होंने ब्रिटिश जो यहाँ पर सरकार थी, इंग्लिश जो गवर्नमेंट थी, उनको यहाँ पर सर्विस दी। He helped the British to suppress the rebel through his own son was a rebel and was killed by the British in the front of his eyes. मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये जो है ये ब्रिटिशर्स के लिए यहाँ पर काम करते थे। तो जो रिबेलियन आपको देखने को मिला अठारह सौ सत्तावन में, इसको सप्रेस करने में इनका बहुत बड़ा योगदान है। और इनका खुद का बेटा जो एक यहाँ पर क्या था, रिबेल था, है ना, मतलब वो यहाँ पर क्या कर रहा था कि जिसने इस रिवॉल्ट में यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था उसकी भी जान यहाँ पर गंवानी पड़ी। मतलब अपनी आंखों के सामने अपने बेटे को इन्होंने यहाँ पर मरते हुए देखा था, है ना। ब्रिटिशर्स के द्वारा इनके बेटे को मार दिया गया था, क्यों? क्योंकि वो एक रिबल था। On retirement he was persuaded by his commanding officer Norgate to write his memoirs. ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या बोला गया कि इनके जो यहाँ पर कमांडिंग ऑफिसर थे नॉर्गेट, उन्होंने इनको कन्विंस किया, इनको परसुएट किया कि आप अपनी याद के ऊपर जो है एक यहाँ पर पूरा का पूरा कंटेंट जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड करो, है ना, कि उस टाइम पीरियड पर कैसा एक्सपीरियंस था, क्या चीज़ें हो रही थी, किस तरीके से हो रही थी, है ना। बाकी ये फोटो एक देखने को मिलेगी रिबेल सिपॉयस एट मेरठ, ठीक है, मेरठ यूपी में देखने को मिलता है। Attack officers enter their homes and set fire to buildings. ठीक है, मतलब जो भी यहाँ पर ब्रिटिश ऑफिसर्स थे उनके घर में घुस गए, उनके घर में आग लगा दी और अटैक वगैरह कर दिया। ये सब चीजें वहां पर देखने को मिलती रही। He completed the writing eighteen sixty one in Awadhi and Norgate translated it into English. मतलब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आप कह सकते हैं कि जो सीताराम पांडे जी थे, इन्होंने अपनी याद में जो मेमोयर यहाँ पर लिखा था वो अवधी भाषा में लिखा था। कब लिखा था? एटीन सिक्सटी वन में अवधी भाषा में लिखा। नॉर्गेट ने जो है इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया and has it publish under the title from Sepoy to Subedar, है ना। फ्रॉम सिपॉय टू सूबेदार जो है इस टाइटल के अंतर्गत आप ये कह सकते हैं कि इनके ऊपर जो है इनका पूरा का पूरा जो मेमोयर है वो यहाँ पर पब्लिश किया गया, जिसमें इन्होंने अपना एक्सपीरियंस वहाँ पर बताया है। उसी का एक एक्सट्रैक्ट जो है वो आपकी बुक में लिखा हुआ है। वो हमारे लिए जो है वो इतना एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से या समझने से जो है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन उसका क्रक्स यही है कि उसमें यही बताया गया है कि उस टाइम पीरियड पर सिचुएशन जो है वो कितनी चेंज हो रही थी। मतलब लोगों को भी लग रहा था कि कुछ होने वाला है और इस तरीके की एक्टिविटीज़ जो है वो सिपाहीज को भी देखने को मिल रही थी, सबको देखने को मिल रही थी। और इसी वजह से आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि इन दोनों जो यहाँ पर मैंने आपको एग्जाम्पल बताया, चाहे सीताराम पांडे जी का एग्जाम्पल देख लीजिए, चाहे विष्णु भट्ट गोडसे जी का एग्जाम्पल देख लीजिए, इसमें यह बताया गया था कि भाई उस टाइम पीरियड पर जो सिपाहीज हैं उनका यहाँ पर क्या पॉइंट ऑफ व्यू था और जो वहाँ के लोग थे उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू था, वो चीज़ें आपको यहाँ पर समझना जरूरी था। तो लोगों के नजरिए से आपको देखना था कि भाई अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट था उसके पहले यहाँ पर किस तरीके की सिचुएशन बन रही थी, वो चीज़ आपको यहाँ पर बताई गई। I hope ये सारी चीज़ें एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गई होंगी। कोई भी डाउट होता है कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो। चलिए अब अगली बात करते हैं। अगला टाइटल हम देखने वाले हैं म्यूटिनी, ठीक है, बिकम्स अ पॉपुलर rebel, ठीक है। मतलब जो म्यूटिनी है, है ना, म्यूटिनी मतलब एक विद्रोह, और उसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि एक रिबेलियन जो है वो यहाँ पर पूरा का पूरा तैयार हो गया, है ना। मतलब कुछ लोग इसमें यहाँ पर क्या हुए थे, इसमें इन्वॉल्व हुए थे, लेकिन देखते ही देखते यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि बहुत सारे जो मेजर रीजन्स थे, है ना, वहां के लोग इसमें पूरे के पूरे इन्वॉल्व हुए। वो कैसे हुए वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर क्या करिए, म्यूटिनी जो है वो यहाँ पर देख लीजिए। When soldiers as a group disobey their officials, ठीक है, या officers in the army. Mutiny मतलब ये होता है कि आपने क्या कर दिया कि भाई आर्मी वगैरह में आपके सीनियर ऑफिसर्स ने जो है वो यहाँ पर कुछ आपको जो है वो चीज़ें बताई हैं, है ना, लेकिन आपने क्या कर दिया, उसको डिसोबे कर दिया, मतलब कि हम आपकी बात नहीं मानने वाले हैं। ये चीज़ यहाँ पर होती है म्यूटिनी, ठीक है। चलिए, अच्छा, अभी आज के टाइम पीरियड पर हमारे फौज में म्यूटिनी यहाँ पर अलाउ नहीं है, ठीक है। अगर आप म्यूटिनी यहाँ पर करेंगे तो आपको फौज से बाहर निकाल दिया जाएगा, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर क्या होता है कि दो struggles between the rulers and the ruled are not unusual, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर रूलर्स होते हैं और जिनके ऊपर वो रूल करते हैं उनके बीच में जो है वो किसी ना किसी तरीके की स्ट्रगल चलती रहती है, है ना। गवर्नमेंट भी यहाँ पर रूल करती है, जिसके ऊपर रूल कर रही है वो भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज से परेशान होती है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, वो तो होता रहता है, ठीक है। Sometimes such struggles become quite widespread as a popular resistance so that the power of the state breaks down, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है कि इस तरीके की जो स्ट्रगल होती है वो आपको बड़े स्केल पर देखने को मिलेगी, है ना। किसी एक जगह पर स्टार्ट हुई, फिर वो दूसरी जगह पर स्टार्ट हुई, तीसरी जगह, चौथी जगह, इस तरीके से यहाँ पर क्या होता है कि बड़े बड़े स्केल पर अलग अलग जगह पर चीजें यहाँ पर होती रहती हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है कि स्टेट जो होता है, स्टेट मतलब जो यहाँ पर पावरफुल यहाँ पर लोग देखने को मिल रहे हैं, जो पावर में है, उनकी पावर जो है वो यहाँ पर क्या होती है, वो ब्रेक डाउन होती हुई दिखाई देती है। क्योंकि सब लोग तरफ अगर हर तरफ से यहाँ पर क्या होगा कि लोग यहाँ पर अटैक करने लगेंगे, है ना, हर तरफ से जो स्ट्रगल होने लगेगी, तो स्टेट के लिए काफी मुश्किल हो जाता है कि उसके ऊपर हम कंट्रोल यहाँ पर किस तरीके से करने वाले हैं, ठीक है। अब दूसरी बात है कि अगर हम देखेंगे, और अच्छा एक बात ये बोला गया कि struggles between the rulers and the ruled are not unusual, ठीक है, मतलब ठीक है। अब very large number of people begin to believe that they have a common enemy and rise up against the enemy at the same time. मतलब यहां पर क्या बोला जा रहा है कि अब लोगों के मन में भी ये बात यहां पर आ गई कि भाई क्या है कि आप ये कह सकते हैं कि जब लोगों के मन में ये बात यहां पर आई तो उनको ये लगने लग गया कि हमें क्या करना पड़ेगा कि हमारा एक कॉमन एनिमी है। कॉमन एनिमी का मतलब यहां पर क्या हुआ कि हम सबका एक दुश्मन है, वो कौन है, वो अंग्रेजी हुकूमत है, ब्रिटिश कंपनी आपको देखने को मिलेगी। और अगर हम उससे यहाँ पर छुटकारा पाना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबको एक साथ यहाँ पर खड़े होने की जरूरत पड़ेगी, है ना। सेम टाइम में सबको एक साथ यहाँ पर खड़ा करना पड़ेगा, तभी हम क्या कर पाएंगे, उनको जो है ओवरकम कर पाएंगे। For such a situation to develop, people have to be organise, communicate, take initiative and display the confidence to turn the situation around. मतलब यहाँ पर क्या है कि अगर आप इस तरीके की कोई चीज करना चाहते हो, है ना, जिसमें सब लोग मिलकर अपने कॉमन एनिमी को यहाँ पर हराना चाहते हो, तो आपको कुछ लोगों का ग्रुप यहाँ पर बनाना पड़ेगा जो ऑर्गेनाइज हो, है ना, कि मतलब अपने हिसाब से काम नहीं होगा, सब कुछ ऑर्गेनाइज तरीके से उनको कम्युनिकेट करते रहो, जो भी करना है, जो भी आपका प्लान होगा, एक्शन होगा, उसके बारे में बताओ, इनिशिएटिव लेने पड़ेंगे और कॉन्फिडेंस यहाँ पर दिखाना पड़ेगा कि भाई आप इस तरीके की सिचुएशन के लिए पूरी तरीके से तैयार हो। जब भी आपको कहा जाएगा तब आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि वो यहाँ पर जो है वो चीजें आपको देखने को मिलेंगी। मतलब आप सिंपल तरीके से जो है आप ये कह सकते हैं कि पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट है कि आप सिचुएशन को बदल दोगे और जिस तरीके की डिमांड यहाँ पर हो रही है वो चीज आप यहाँ पर इंप्लीमेंट कर दोगे। Such a situation developed in the northern parts of the India, ठीक है, मतलब जो यू पी वगैरह वाला जो रीजन आपको देखने को मिलेगा वहां पर इस तरीके की जो सिचुएशन है वो अठारह सौ सत्तावन में जो है वो डेवलप हुई, है ना, जब लोगों को लगा कि अब समय यहाँ पर आ चुका है और अब हमें यहाँ पर क्या करना है कि जो ब्रिटिश हुकूमत है, ईस्ट इंडिया कंपनी है, उसको यहाँ से बाहर भेजना है। After a hundred year of conquest and administration, है ना, मतलब आप देख सकते हैं अठारह सौ सत्तावन में हम यहाँ पर पहुंच चुके हैं, सेवनटीन फिफ्टी सेवन में बैटल ऑफ प्लासी में पहली जीत उनको यहाँ पर मिली थी। अब सौ साल यहाँ पर हो चुके हैं। English East India Company faced a massive rebellion that started in May eighteen fifty seven and threatened the company's very presence in India. मतलब आप ये कह सकते हैं कि मई अठारह सौ सत्तावन में इनको जो है एक बहुत ही मैसिव रिबेलियन जो है उसको यहाँ पर फेस करना पड़ा। लोगों ने यहाँ पर क्या किया कि ब्रिटिश हुकूमत के अगेंस्ट यहाँ पर आवाज उठा दी, वेपन लेकर यहाँ पर पहुंच गए और इसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि कंपनी को जो है इस बात का डर लगने लग गया कि अब लगता है कि इंडिया में जो हमारा समय था वो यहाँ पर समाप्त हो चुका है।
इस तरीके की बात मई अठारह सौ सत्तावन में उनके मन में आ चुकी थी। Sepoys mutinied in the several places, ठीक है, beginning from Meerut and large number of people from different section of society rose up in rebellion. मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो म्यूटिनी है, म्यूटिनी के रूप में यहाँ पर ये विद्रोह जो है वो यहाँ पर स्टार्ट हुआ है ना, ये पूरा का पूरा जो रिवॉल्ट है वो यहाँ पर स्टार्ट हुआ है ना, और मेरठ से यहाँ पर शुरुआत हुई और बहुत सारे लोग अलग अलग पर्टिकुलर जो सेक्शन में थे, सोसाइटी में जो रहते थे, हर धर्म के लोगों ने इस पर्टिकुलर रिवॉल्ट में यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। और यहाँ पर क्या है कि इस पूरे के पूरे जो रिबेलियन यहाँ पर था है ना, इसको स्ट्रॉन्ग करने की यहाँ पर कोशिश करी। तो याद रखिएगा मेरठ से जो है वो स्टार्ट यहाँ पर हुआ था, ठीक है, वहीं से प्लानिंग थी कि मेरठ से हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। Some regard it as a biggest armed resistance to the colonialism in the nineteenth century anywhere in the world. मतलब कि नाइनटीन सेंचुरी की बात यहाँ पर हो रही है, मतलब कि अगर हम देखेंगे तो अठारह सौ एक से लेकर नाइनटीन हंड्रेड के बीच का जो टाइम पीरियड है इसको हम नाइनटीन सेंचुरी बोलेंगे। तो नाइनटीन सेंचुरी में जो ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म है, है ना, मतलब कि जो ब्रिटिशर्स ने अपनी अलग अलग तरीके की कॉलोनी यहाँ पर बनाई थी, है ना, इस तरीके का रेजिस्टेंस जो है वो पूरी दुनिया में कहीं और नहीं देखा गया था। इस तरीके का जो रेजिस्टेंस है वो केवल भारत में आपको देखने को मिला। अठारह सौ सत्तावन में इतना बड़ा रेजिस्टेंस जो है, आर्म्ड रेजिस्टेंस, वो कहीं और नहीं हुआ था। और इसी वजह से यहाँ पर क्या है कि वीर सावरकर जी ने यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट है ना, इसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी यहाँ पर कहा है, है ना। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है, ये बुक में आपके नहीं लिखा हुआ है। आप ये देख सकते हैं कि the battle in the cavalry lines, ठीक है, कैवलरी लाइंस मतलब जो भी यहाँ पर ये घोड़े सवार वाले होते हैं ना, इनको कैवलरी फोर्सेस हम कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके की लड़ाइयाँ हो रही हैं। अब यहाँ पर क्या होगा कि मैंने ये बात बताई कि मेरठ से यहाँ पर स्टार्ट करना था, लेकिन यहाँ पर हम किससे बात करेंगे, अब मेरठ से दिल्ली तक की बात करेंगे। अच्छा, एक बात ये ध्यान रखिएगा कि जो यहाँ पर ये अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट था, इसको स्टार्ट कहाँ से करना था, मेरठ से। लेकिन मेरठ के कुछ दिन पहले ही अगर आप देखोगे ना तो क्या हुआ था, मेरठ में नौ मई से, मतलब मेरठ में जो है वो मई से स्टार्ट हुआ था, है ना। लेकिन उससे पहले ही अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या हुआ था, बैरकपुर एक जगह है जहां पर मंगल पांडे नाम का एक सिपाही था जिसने यहाँ पर क्या कर दिया था, विद्रोह जो है वो यहाँ पर छेड़ दिया था। तो फ्रॉम मेरठ टू दिल्ली अब हम इसको देखते हैं। आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन की बात हो रही है। A young soldier Mangal Pandey was hanged to death for attacking his officers in Barrackpore. ठीक है, बैरकपुर जो है ये आपको वेस्ट बंगाल में देखने को मिलेगा। वहां पर क्या हुआ था, आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे जी जो हैं इनको यहाँ पर क्या किया गया था, इनको फांसी की सजा यहाँ पर दी गई थी। क्यों? क्योंकि इसका कारण बहुत सिंपल है, इन्होंने एक ब्रिटिश ऑफिसर था उसके ऊपर यहाँ पर अटैक कर दिया था। ठीक है, ये आप देख सकते हैं मंगल पांडे जी हैं। Some days later some sepoys of the regiment at Meerut refused to do the army drill using the new cartridge which were suspected of being coated with the fat and uh, fat of cows and pigs. ठीक है, अब यहाँ पर क्या हुआ कि मेरठ में यहाँ पर कई लोग थे, उन्होंने यहाँ पर जो रेजिमेंट थी उसने मना कर दिया कि भाई हम ड्रिल नहीं करेंगे, जो नए कार्ट्रिज यहाँ पर आए, कार्ट्रिज मतलब कारतूस, जो बंदूक वगैरह में चलाने के लिए कारतूस यूज होते हैं ना, उसको उन्होंने मना कर दिया कि हम इसको यूज नहीं करेंगे। इसका कारण यहाँ पर क्या था कि उनको ये लग रहा था कि भाई इसमें जो है ना वो यहाँ पर क्या है कि काउज और पिग्स के जो फैट है, है ना, काउ जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, उसका जो यहाँ पर फैट होता है, और जो पिग होता है उसका फैट होता है, तो उसको यहाँ पर यूज करना है तो उसको क्या करना पड़ेगा, मुंह से पहले काटना पड़ता था, जो कार्ट्रिज है ना, कारतूस, उसको यहाँ पर मुंह से काटना पड़ता था। अभी काउ हिंदू धर्म में जो है वो बहुत पूजनीय है और पिग जो है वो मुसलमान धर्म में जो है वो पूरी तरीके से यहाँ पर क्या है कि उसको मना किया जाता है कि भाई उसका सेवन नहीं करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है कि इसकी वजह से जो लोगों की जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स यहाँ पर थे ना वो जुड़े हुए थे, अब उसको मुंह पे लगाएंगे तो फिर उससे प्रॉब्लम होगी, है ना। और इसी वजह से उन्होंने मना कर दिया मेरठ में कि हम जो है वो रेजिमेंट के साथ यहाँ पर किसी भी तरीके की जो भी यहाँ पर ये ड्रिल वगैरह है, जो भी एक्सरसाइज यहाँ पर करनी है, कुछ भी करना है व्हाटएवर, वो नहीं करेंगे। तो इस तरीके से उन्होंने क्या कर दिया, मना कर दिया। मना कर दिया मतलब म्यूटिनी हो गई। म्यूटिनी मतलब आप ये कह सकते हैं कि ऑफिसर ने कोई आपका ऑर्डर यहाँ पर दिया है and you are not following the orders, है ना। अगर मान लो कि फौज में अगर ऐसा हो जाए कि भाई सीनियर्स ने आपके ऑर्डर दिया, आपने बोल दिया हम नहीं फॉलो करेंगे, फिर तो मतलब आप ये समझ लो कि तो गजब ही तरीके की फोर्स यहाँ पर हो गई, है ना। इसलिए भारत में आर्मी हो, navy, air force, coast guard, कोई भी हो, वहां पर म्यूटिनी नहीं चलती है। अगर आप म्यूटिनी करोगे तो आपका सामान पैक करके आपको घर भेज देंगे, ठीक है भाई। चलिए, eighty-five sepoys were dismissed from the service and sentenced to ten years in jail for disobeying their officer, ठीक है। मतलब पचासी जो ऑफिसर्स हैं उनको यहाँ पर क्या कर दिया गया, डिसमिस कर दिया गया, है ना। मतलब आपको नौकरी से जो है वो यहाँ पर निकाला जाता है और साथ ही साथ क्या है कि दस साल की जेल भी यहाँ पर हो गई। क्यों? क्योंकि आपने अपने ऑफिसर्स की जो बात है वो यहाँ पर नहीं मानी है, ठीक है। तो आप ये कह सकते हैं कि नौकरी भी चली गई और जेल में भी पहुंच गए। This happened on nine May eighteen fifty seven. ये कब हुआ था? ये नौ मई अठारह सौ सत्तावन को यहाँ पर हुआ था, जो अभी मैंने आपको एक बार डेट बोली थी। The response of the other Indian soldiers in Meerut was quite extraordinary, ठीक है। मतलब यहां पर क्या था कि जो रिस्पॉन्स जो मेरठ में दूसरे सोल्जर्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, उनका जो रिस्पॉन्स यहां पर था कि वो थोड़ा एक्स्ट्राऑर्डिनरी था। दस मई को क्या हुआ, ये नौ मई का इंसिडेंट मैंने आपको बताया। दस मई को the soldiers march to the jail in Meerut and release the imprisoned sepoys, ठीक है। उनका उनको ये लगा कि बोले हमारे भाइयों को तुमने जेल में बंद किया है, तो दस मई को ये सोल्जर्स जो हैं वो जेल में पहुंचे और सबको गेट खोल के बोले चलो भाइयों चलते हैं। तो पचासी जो लोग यहाँ पर जेल में बंद थे ना उनको बाहर निकाल के ले आए। They attack and kill the British officers, जो भी यहाँ पर जेल में ऑफिसर्स वगैरह थे उन सबको मौत के घाट में उतार दिया। They captured guns and ammunition and set fire to the building and properties of the British and declared war on the Firangis, ठीक है। तब यहाँ पर एक टर्म यूज किया गया है, इसको बोलते हैं फिरंगीज। सो फिरंगीज मतलब foreigners. The term reflect an attitude of contempt, मतलब आप ये कह सकते हैं कि इनसे बहुत ज्यादा खुश नहीं है, इसलिए हम लोग अंग्रेजों को जो है वो यहाँ पर फिरंगीज के नाम से भी यहाँ पर जानते थे। तो रास्ते में जो भी यहाँ पर चीजें मिल रही थी, गन्स मिल रहे थे, एम्यूनेशन, एम्यूनेशन मतलब जो भी बम फटाके मिल रहे हैं सब उठा लो, उनकी बिल्डिंग को आग लगा दो, प्रॉपर्टी को आग लगा दो। और यहाँ पर क्या हुआ कि जो ब्रिटिशर्स हैं उनके अगेंस्ट यहाँ पर जो है वो वॉर यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया गया। तो नौ मई दस मई में इस तरीके की सिचुएशन जो है ये मेरठ जो कि यूपी में है वहां पर आपको देखने को मिल रही थी।
The soldiers were determined to bring an end to their rule in the country. मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो सोल्जर्स थे, है ना, उनको यहाँ पर ये क्या था, ये मतलब आप ये मान लीजिए कि जो लोग यहाँ पर क्या थे कि अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो इनका मानना ये था कि अब यहाँ पर जो कंपनी का रूल है इसको यहाँ पर समाप्त कर देना है और हमने कसम खा ली है कि हम इसको समाप्त करेंगे। But who would rule the land instead. अब अगर आप मान लीजिए कंपनी के रूल को समाप्त कर दोगे तो कंपनी तो चली जाएगी, लेकिन कंपनी जब यहाँ पर चली जाएगी तो उनकी जगह पर कौन रूल करेगा, है ना। मतलब जैसे हम लोगों ने यहाँ पर क्या है कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट किया है ना, आप टेंथ क्लास में पढ़ोगे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में अगर आप देखोगे तो वहां पर क्या हुआ कि हमने जो ब्रिटिशर्स की चीज़ें थी उनको जला दिया, है ना, उनके स्कूल छोड़ दिए, उनकी नौकरियां छोड़ दी। लेकिन वो फेल क्यों हुआ? फेल इसलिए हुआ क्योंकि हमारे पास कोई ऑल्टरनेटिव नहीं था ना। अभी आपके पास ऑल्टरनेटिव नहीं होगा तो कैसे काम करोगे आप? तो इसीलिए यहाँ पर क्या था कि भाई वो लोग यहाँ से चले जाएंगे तो उनकी जगह पर हमारा जो प्यारा भारत है इसको रूल कौन करेगा। और यहाँ पर क्या होगा, the soldiers had an answer to this questions. जो सोल्जर्स यहाँ पर थे उनको, उनके पास इस चीज का आंसर था कि मुगल एम्परर बहादुर शाह जफर, ठीक है, जिसके लिए डलहौजी ने और कैनिंग के कुछ और प्लान थे कि इनको यहाँ पर क्या करेंगे, लाल किले से बाहर निकालेंगे और बाहर रखेंगे, है ना। तो इन्होंने यहाँ पर क्या बोला कि जो इंडियन सोल्जर्स यहाँ पर थे जिन्होंने इस पर्टिकुलर रिवॉल्यूशन में यहाँ पर पार्टिसिपेट किया, उनका आंसर था कि हमारे देश को रूल कौन करेगा, मुगल एम्परर बहादुर शाह जफर जो है वो आपको देखने को मिलेंगे, जो फोटो में आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। The sepoys of Meerut rode all night of ten May to reach Delhi in the early hours next morning, ठीक है। यहाँ पर क्या है कि पूरे दिन जो है वो यहाँ पर सड़कों पर चलते रहे और यहाँ पर क्या है कि दस मई को जो सिपाहीज थे वो मेरठ यहाँ पर पहुंच गए, मतलब मेरठ से जो है वो दिल्ली पहुंच गए। क्यों? क्योंकि बहादुर शाह जफर कहाँ पर थे, लाल किले में थे। तो लाल किले में इनसे जो मिलने के लिए सारे के सारे जो हमारे सोल्जर्स थे वो यहाँ पर निकल पड़े, रात भर चले और सुबह यहाँ पर मॉर्निंग में पहुंच चुके। As news of their arrival spread, the regiment station in the Delhi also rose up in the rebellion. ठीक है, आप ये कह सकते हैं कि जब लोगों को ये पता चला कि भाई मेरठ से यहाँ पर क्या है कि जो सोल्जर्स हैं, ठीक है, वो यहाँ पर दिल्ली की तरफ आ रहे हैं, तो काफी सारे जो अलग अलग तरीके के सोल्जर्स थे वो दिल्ली में भी आपको पोस्टेड यहाँ पर देखने को मिले, है ना। उन्होंने बोला कि अरे यार अपने भाई लोग आ गए, ठीक है, चलो इनको ज्वाइन करते हैं। तो उन्होंने यहाँ पर क्या कर लिया, उन्होंने भी इस रिबेलियन में जो है वो यहाँ पर पार्टिसिपेट कर लिया कि अब दिल्ली में आ गए, केवल बातें नहीं हो रही थी कि हम ऐसा कुछ करने वाले हैं, दिल्ली तक ये लोग पहुंच चुके हैं, तो अब हमें भी यहाँ पर क्या करना है कि इसमें ज्वाइन करना है। Again British officers were killed, arms and ammunition seized, building set on fire. और कई सारे लोग जो यहाँ पर इनको रोकने की कोशिश कर रहे थे उनको सबको यहाँ पर मौत के घाट उतार दिया जा रहा था। उनके आर्म्स मतलब जो बंदूक वगैरह हैं, जो बम फटाके हैं, ठीक है, उनको सबको यहाँ पर सीज करते थे। सीज करना मतलब इकट्ठा करना, जब्त करना और बिल्डिंग्स में आग लगा देना, ठीक है। फिर उसके बाद triumphant soldiers gathered around the walls of the Red Fort where the Badshah lived, demanding to meet him, है ना। अब इस तरीके से सोल्जर्स का कॉन्फिडेंस है ना, मतलब जीतते हुए आ रहे थे, सब चीजें कैप्चर करते हुए आ रहे थे, है ना, तो एकदम जोश से भरे हुए थे। यहाँ पर क्या है कि लाल किला, ये पुराना लाल किले में आपको दिख रहा है ना, उस टाइम पर कलर फोटो नहीं आती थी, तो यहाँ पर क्या है कि इसके साइड में खड़े हो गए, जहां पर कौन रहते थे, बहादुर शाह जफर रहते थे। और इन्होंने यहाँ पर डिमांड करी कि हमें क्या करना है कि हमें बहादुर शाह जफर जो है उनसे मिलना है, इस तरीके की डिमांड है।
The emperor was not quite willing to challenge the mighty British power but the soldiers persisted. मतलब कि यहाँ पर क्या है कि बहादुर शाह जफर जो है वो काफी बुजुर्ग व्यक्ति थे, तो उनको लग रहा था कि मतलब अब हमारा जो है वो जाने का टाइम है, है ना, और आप यहाँ पर ये कह रहे हो कि ब्रिटिश जो ऑफिशियल्स हैं उनको चैलेंज करो, लेकिन सोल्जर्स को कहना था कि भाई आप हमारे लीडर बनो, हम आपके साथ हैं, हम इसको जो है ब्रिटिश कंपनी को यहाँ से उखाड़ कर फेंकेंगे। तो लेकिन सोल्जर्स ने उनको परसिस्ट किया, दे फोर्स there, मतलब इंसिस्ट किया कि भाई आप यहाँ पर क्या करिए, हमारे सोल्जर्स बनिए। सोल्जर्स यहाँ पर ये करना चाहते थे। So they force their way into the palace and proclaimed Bahadur Shah Zafar as their leader. ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि उन्होंने जबरदस्ती करके वो लाल किले के अंदर घुस गए, और लाल किले के अंदर घुसने के बाद उन्होंने यहाँ पर क्या किया कि जो बहादुर शाह जफर हैं, ठीक है, इनको यहाँ पर क्या किया, अपना लीडर जो है वो यहाँ पर इलेक्ट कर लिया कि ये हमारे लीडर हैं। The ageing emperor had to accept this demand. ठीक है, वो क्या करते और कुछ था ही नहीं, है ना, उनको भी ये लग रहा था कि चलो ठीक है भाई, इससे हमको भी कुछ बेनिफिट यहाँ पर हो जाएगा। तो इन्होंने क्या किया कि उनकी जो डिमांड्स है उनको यहाँ पर एक्सेप्ट कर लिया। He wrote letters to all the chiefs and rulers of the country, मतलब कि जितने भी इनके चीफ यहाँ पर कंट्री में थे, जितने भी रूलर्स थे, क्योंकि मुगल यहाँ पर क्या है कि मुगल का जो रूल्स था वो पूरे देश में आपको देखने को मिलेगा। और आज के टाइम पीरियड पर भी जब हम अठारह सौ सत्तावन में ये चीज़ें यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, तो उस टाइम पीरियड पर भी अगर आप देखोगे तो कई जगह पर जो रूलर्स हैं वो आज भी क्या है कि वो मुगल्स के प्रति वफादार हैं। और इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ कि जब इन्होंने क्या किया कि इनको अपना लीडर यहाँ पर इलेक्ट किया, तो इन्होंने क्या किया कि सारे चीफ, सारे जो रूलर्स हैं उनको यहाँ पर क्या किया, लेटर लिखे to come forward and organise a confederacy of Indian states to fight the British. ठीक है, तो कॉन्फेडरेसी मतलब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक यूनियन बनाना पड़ेगा, हमें क्या करना पड़ेगा, सबको एकजुट रहकर जो ब्रिटिशर्स हैं, ठीक है, उनके खिलाफ यहाँ पर लड़ाई लड़नी पड़ेगी। इस तरीके के लेटर जो है वो इनके द्वारा यहाँ पर लिखे गए और इसको अलग अलग जगह पर भेजे गए। और भेजने के बाद यहाँ पर क्या हुआ कि सब लोगों से यहाँ पर ये गुहार करी गई कि सब लोग यहाँ पर आइए और मिलजुल कर जो है हमें ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट यहाँ पर फाइट करनी है। ये कौन लिख रहा है, ये मुगल एम्परर उस टाइम पीरियड पर बहादुर शाह जफर जो है उनके द्वारा यहाँ पर लिखा जा रहा है। The single step taken by the Bahadur Shah, ठीक है, हैड ग्रेट इंप्लीकेशन। जो भी यहाँ पर इनके द्वारा यहाँ पर ये डिसीजन लिया गया कि भाई सबको यहाँ पर लेटर लिख देते हैं, है ना, और उससे पहले यहाँ पर क्या है कि भाई एम्परर बनने की जो डिमांड है उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं कि भाई आप हमारे लीडर हो, उसको एक्सेप्ट किया, लेटर लिखा। और ये जो सिंगल स्टेप यहाँ पर लिया गया था बहादुर शाह जी के द्वारा हैड ग्रेट इंप्लीकेशंस, इसके बहुत सारे इंप्लीकेशंस थे। The Mughal dynasty had ruled over a very large part of the country. मैंने आपको बताया कि इनका जो रूलिंग था वो बहुत पार्ट में कंट्री के था। Most smaller rulers and chieftains, ठीक है, control different territories on behalf of the Mughal ruler. मतलब कि मुगल रूलर ने क्या है कि उनको बोल दिया था कि आप हमारी जगह पर जो है वो रूल यहाँ पर कर लीजिए। तो जब यहाँ पर मुगल रूलर जो है है ना, वो अगर यहाँ पर लेटर लिखेंगे इनके द्वारा कि भाई आपको यहाँ पर आगे आना है और इस तरीके से काम करना है, तो इसका जो इम्पैक्ट होगा वो ज़्यादा होगा। और लोग क्या करेंगे, क्यों? क्योंकि इनकी वजह से यहाँ पर क्या हो रहा था कि ये लोग रूल कर पा रहे थे, तो मुगल जो रूलर हैं बहादुर शाह जफर, उनकी बात को टालेंगे भी नहीं। और इसी वजह से इनका जो ये स्टेप था ये क्या था, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था।
Threatened by the expansion of the British rule, many of them felt that if the Mughal emperor could rule again, they too would be able to rule their own territories once more under the Mughal authority. अभी इनको ये लग रहा था कि जो दू, दूसरे रूलर्स थे, स्मॉल रूलर्स थे, जो चीफ्स वगैरह आपको देखने को मिलते थे, उनको ये लग रहा था कि जिस स्पीड में ब्रिटिशर्स अपना एक्सपेंशन यहाँ पर कर रहे हैं तो हो सकता है कि कल को ये हमारी टेरिटरी को भी अपने राज्य में यहाँ पर मिला लें, और जब हमारी टेरिटरी इनके राज्य में यहाँ पर मिल जाएगी तो हमको रूल करने को तो मिलेगा नहीं। तो इससे अच्छा है कि जो मुगल एम्परर यहाँ पर कह रहे हैं कि भाई यहाँ पर आगे आओ, तो हम लोग क्या करते हैं कि मिलके लड़ाई लड़ते हैं। मिलके लड़ाई लड़ेंगे तो कौन होगा, मुगल एम्परर जो है वो रूल करेंगे, और मुगल एम्परर रूल करेंगे तो उनके बिहाफ में अभी के टाइम पीरियड पर हम रूल कर रहे हैं तो आगे भी हम रूल कर पाएंगे। ठीक है, समझ में आया? तो दिमाग लगाया लोगों ने कि भाई हाँ, हम इस तरीके से जो है वो कुछ चीज़ें जो है वो यहाँ पर कर सकते हैं और जो ब्रिटिशर्स हैं उनको बाहर निकाल सकते हैं। The British had not expected this to happen, मतलब ब्रिटिशर्स को ये नहीं लगा था कि भाई ये चीज़ें जो है वो यहाँ पर हो सकती हैं और इतने सारे लोग यहाँ पर निकल कर आ जाएंगे। They thought the disturbance caused by the issue of the cartridge would die down, है ना, मतलब ये जो कार्ट्रिज की वजह से है ना ये जो प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही थी, तो लोगों को यहाँ पर ये लगा कि यार इतना बड़ा थोड़ा ना होगा। किसी ने सोचा नहीं था कि अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट था, ये सिपाही म्यूटनी जो थी, वो इतने बड़े रिवॉल्ट में यहाँ पर कन्वर्ट हो जाएगा। तो ब्रिटिशर्स को ये लगा कि ठीक है, नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सजा वगैरह दे देंगे, थोड़ा यहाँ पर क्या करेंगे, जोर जबरदस्ती करेंगे, सब चीजें खत्म हो जाएंगी, लेकिन कुछ खत्म नहीं हुआ। But Bahadur Shah Zafar's decision to bless the rebellion change the entire situation dramatically. लेकिन अब क्या हुआ कि जब यहाँ पर सोल्जर्स ने डिसाइड किया कि बहादुर शाह जफर जो हैं वो हमारे क्या बनेंगे, वो लीडर बनेंगे, तो उसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि इस पूरे के पूरे रिवॉल्ट की जो सिचुएशन थी वो यहाँ पर क्या हुई, एकदम चेंज हो गई। चेंज हो गई का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, आप ये कह सकते हैं कि पूरी की पूरी सिचुएशन जो है वो आपको बदलती हुई यहाँ पर दिखाई दी। मतलब सब लोग यहाँ पर अब बाहर आने लग गए, है ना, क्यों? क्योंकि बहादुर शाह जफर ने जो है वो यहाँ पर सबको बोला है कि भाई आइए हम सब लोग जो है एक यूनिटी के साथ जो है ब्रिटिश कंपनीज के साथ यहाँ पर लड़ाई लड़ते हैं। Often when people see an alternative possibility, they feel inspired and the enthusiastic. It gives them the courage, hope and the confidence to act. ठीक है, सिंपल सी बात है कि लोगों को लगा कि भाई ब्रिटिशर्स के चंगुल में फंसने से अच्छा है मुगल एम्परर को जो है रूलर बना दिया जाए, फिर से उनकी पावर को रिस्टोर किया जाए, वो रूल यहाँ पर करेंगे, उनके बिहाफ में हम जहां पर अभी रूल कर रहे हैं वहां पर करेंगे। तो जब ऑल्टरनेटिव यहाँ पर लोगों के पास होता है कि यार मतलब ब्रिटिशर से अच्छा तो हमारे पास यही है, तो इससे क्या मिलता है कि लोगों को होप मिलती है, एस्पिरेशंस मिलती हैं, करेज मिलता है, कॉन्फिडेंस मिलता है कि हम कुछ यहाँ पर कर सकते हैं। That is why लोगों ने यहाँ पर ये डिसाइड किया कि हम क्या करेंगे, इस पूरे के पूरे रिबेलियन में जो है वो बहादुर शाह जफर ने जो यहाँ पर उनसे गुहार करी है उसको हम यहाँ पर फुलफिल करेंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि एक छोटी जगह मेरठ से यहाँ पर स्टार्ट हुई चीजें, अब यहाँ पर क्या है कि दिल्ली तक पहुंच गए भाई। दिल्ली में यहाँ पर यह बोल दिया गया कि आप लोग जो है इसमें पार्टिसिपेट करिए ताकि हम ब्रिटिश कंपनी के अगेंस्ट यहाँ पर लड़ाई लड़ सकें, है ना। ये जो डिमांड है ये बहादुर शाह जफर जी के द्वारा यहाँ पर कर ली गई है। अब हम देखेंगे कि जो रिबेलियन यहाँ पर था वो स्प्रेड कैसे हुआ, है ना, वो फैला कैसे।
तो पहली बात देखेंगे, after the British were routed from Delhi, ठीक है, there was no uprising for almost a week. मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो यहाँ पर दिल्ली वगैरह में चीजें यहाँ पर हुई, ठीक है, जो अभी आपको ये देखने को मिला, ठीक है, लीडर वगैरह डिक्लेयर किया, उसके बाद अगर आप देखोगे तो करीब एक हफ्ते तक यहाँ पर कुछ नहीं हुआ। It took that much time for the news to travel. फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि मतलब समय के साथ जो है वो पूरी की पूरी जो न्यूज़ वगैरह हुई वो ट्रेवल हुई। Then a spurt of mutinies begin. फिर फिर जब यहाँ पर ये डिसाइड हुआ कि भाई क्या होना है, क्योंकि उस टाइम पीरियड पर मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन इतना था नहीं, है ना, कि यहाँ पर क्या कर देंगे, ट्विटर में लिख देंगे तो यहाँ पर क्या होगा, ट्रेंडिंग होने लग जाएगा, फेसबुक पे डाल देंगे, व्हाट्सएप स्टेटस पे, ये सब तो चीज़ें होती नहीं थी ना। तो धीरे धीरे न्यूज़ स्प्रेड होने में करीब सात दिन का टाइम लग गया, सबको ये पता चल गया कि करना क्या है। और फिर क्या हुआ कि पूरे देश में जो स्पर्ट, मतलब आप ये कह सकते हैं कि छोटी छोटी जो म्यूटिनीज होती हैं वो बड़े लेवल पर यहाँ पर स्टार्ट हो गई। और बड़े लेवल पर जब यहाँ पर स्टार्ट हो गई तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि धीरे धीरे जो ये रिबेलियन यहाँ पर था ये आपको बढ़ता हुआ दिखाई दिया। इसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि अगर आप देखोगे तो बहुत सारे यहाँ पर अलग अलग जगह पर जो रेजिमेंट वगैरह थी उन्होंने यहाँ पर क्या किया, इस पूरे के पूरे रिबेलियन में यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। जैसे regiment after regiment mutinied and took off the joint other troops at the nodal points like Delhi, Kanpur and Lucknow. तो इसमें का क्या मतलब हुआ कि देखिए जैसे क्या होता है कि रेजिमेंट का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि रेजिमेंट जैसे एक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जैसे आर्मी में अगर आप बात करोगे तो यहाँ पर सेक्शन हो गया, प्लाटून हो गया, ठीक है, फिर उसके बाद बटालियन हो गया, फिर यहाँ पर एक रेजिमेंट आता है। तो रेजिमेंट में बहुत सारे लोग यहाँ पर होते हैं। तो रेजिमेंट ने यहाँ पर क्या किया कि म्यूटिनी करी, मतलब कि यहाँ पर जो ब्रिटिश ऑफिसर्स थे उनकी जो बात है वो यहाँ पर मानने से इनकार कर दिया, ठीक है। म्यूटिनी मतलब यही होता है, मैंने आपको इसका जो डेफिनेशन है वो भी यहाँ पर बताया हुआ है। और उसके बाद जो नोडल पॉइंट्स थे, ठीक है, मतलब यहाँ पर ये लोग म्यूटिनी करते थे और जो भी नोडल पॉइंट्स हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जहां पर पूरा का पूरा रिवॉल्ट, ठीक है, बड़े स्केल पर यहाँ पर हो रहा था, सब लोग वहीं पर जाकर ज्वाइन कर रहे थे, तो वो प्लेसेस कौन से थे, दिल्ली हो गया, कानपुर और लखनऊ। यहाँ पर क्या किया कि उन रेजिमेंट्स के जो भी यहाँ पर सिपाही थे उन्होंने यहाँ पर ज्वाइन किया ताकि वो अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट है ना उसमें बड़े स्केल पर यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकें। तो जहाँ पर उनकी पोस्टिंग थी सबसे पहले तो म्यूटिनी वहाँ पर हुई। म्यूटिनी का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जो ब्रिटिश ऑफिसर्स उनको आदेश यहाँ पर देते थे, ठीक है, उसको उन्होंने यहाँ पर मना कर दिया कि भाई हम उसको फॉलो नहीं करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर क्या है कि जो नोडल पॉइंट्स हैं उनको यहाँ पर ज्वाइन कर लिया। फिर उसके बाद जब इन्होंने देखा, जब जनता यहाँ पर देख रही थी कि भाई जो यहाँ पर ब्रिटिश सिपाही हैं, ठीक है, जो यहाँ पर इस तरीके के रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो जो आम जनता है, ठीक है, जो लोकल पीपल आपको देखने को मिलेंगे, चाहे वो शहरों में हो चाहे वो विलेजेस में हो, उन्होंने भी यहाँ पर क्या कर दिया कि उन्होंने भी ये डिसाइड किया कि भाई हम भी क्या करेंगे, इस रिबेलियन में यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे। और जो भी उनके लोकल लीडर्स थे, ज़मींदार थे, ठीक है, जो भी यहाँ पर चीफ आपको देखने को मिलेंगे, उनके लिए उन्होंने रैली करना स्टार्ट किया, क्योंकि ये सभी लोगों यहाँ पर जो है वो अच्छी तरीके से प्रिपेयर हो गए थे कि ब्रिटिशर्स को यहाँ पर हराकर, ब्रिटिशर्स को यहाँ पर भगाकर हम क्या करेंगे, अपनी जो अथॉरिटी है इसको यहाँ पर इस्टेब्लिश करेंगे। तो जो लोकल लोग यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे उनका सपोर्ट भी जो भी यहाँ पर लीडर्स हैं, ज़मींदार्स हैं, चीफ हैं, उनको यहाँ पर मिलने लगा। और अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट में केवल जो सोल्जर्स थे उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया, जो टाउन और गांव के लोग भी थे उन्होंने भी यहाँ पर पार्टिसिपेट करना शुरू किया था, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि इसमें सिपाही ही केवल नहीं देखने को मिलेंगे, जो लोकल लोग हैं उन्होंने भी रैली करना स्टार्ट किया ताकि उनके लीडर्स को वो स्ट्रेंथ यहाँ पर प्रोवाइड कर सकें। और वो जो लीडर्स थे वो यहाँ पर ऑलरेडी प्रिपेयर हो चुके थे कि ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगाकर हम अपनी अथॉरिटी जो है वो यहाँ पर इस्टेब्लिश करेंगे। जैसे यहाँ पर एक पर्सनैलिटी का नाम यहाँ पर दिया गया है, आप फोटो में भी देख सकते हैं, इनका नाम है Nana Saheb. The adopted son of the late Peshwa Bajirao who lived near Kanpur gathered armed forces and expelled the British, ठीक है, garrison from the city. अब यहाँ पर क्या हुआ कि नाना साहब, याद रखिएगा नाना साहब जो हैं ये एडॉप्टेड सन थे। किसके एडॉप्टेड सन थे भाई? पेशवा बाजीराव। तो पेशवा बाजीराव जी के ये एडॉप्टेड सन थे और ये कहाँ रहते थे? ये कानपुर में रहते थे। कानपुर जो है वो आज के टाइम पीरियड पर आपको उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा, पहले भी उत्तर प्रदेश में ही था, ठीक है, लेकिन उत्तर प्रदेश में है ये। और इन्होंने क्या किया कि जो भी आर्म्ड फोर्सेस थे, जो भी यहाँ पर सोल्जर्स थे, है ना, जो उन्होंने म्यूटिनी किया, नोडल पॉइंट कानपुर भी था, वहां पर इकट्ठा हुए। तो इन्होंने क्या किया कि जो भी यहाँ पर ये आर्म्ड फोर्सेस थे उनको इकट्ठा कर कर जो ब्रिटिश गैरिसन आपको देखने को मिलेगा, मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो ब्रिटिश यूनिट थी, है ना, जो ऑफिसर्स की, जो सोल्जर्स की यहाँ पर यूनिट थी, उनको क्या किया इन्होंने जो है वो कानपुर से बाहर कर दिया। He proclaimed himself Peshwa, he declared that the he was a governor under the emperor Bahadur Shah Zafar, ठीक है। अब यहाँ से क्या हुआ कि जब ब्रिटिशर्स को यहाँ से बाहर किया गया, जो इनका रूलिंग एरिया था, तो वहां पे क्या किया इन्होंने अपने आप को पेशवा जो है वो डिक्लेयर किया। पहले पेशवा इनको नहीं माना जा रहा था, क्यों? क्योंकि ये जो पेशवा बाजीराव हैं उनके एडॉप्टेड यहाँ पर सन थे। तो इन्होंने अपने आप को जो है ये पेशवा डिक्लेयर किया और साथ ही साथ इन्होंने अपने आप को ये भी यहाँ पर प्रूव किया और डिक्लेयर किया कि एम्परर बहादुर शाह जफर के अंतर्गत यहाँ पर एक गवर्नर थे। गवर्नर मतलब जो भी अलग अलग तरीके की प्रोविंसेस होती है ना, उनको मैनेज करने के लिए, एडमिनिस्टर करने के लिए यहाँ पर जो बहादुर शाह जफर हैं या जो दूसरे मुगल रूलर्स थे, उन्होंने यहाँ पर क्या किया था, गवर्नर की पोस्ट यहाँ पर बनाई थी, है ना। तो वो ही चीज़ जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो इन्होंने अपने आप को एक गवर्नर भी जो है वो डिक्लेयर किया। लखनऊ में अगर हम देखेंगे, ये तो मैंने आपको कानपुर की इंफॉर्मेशन दी। लखनऊ में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि Birjis Qadar, the son of the deposed Nawab, ठीक है, Wajid Ali Shah was proclaim the new Nawab, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि इन्होंने जो है आ, इनके जो पिताजी थे, ठीक है, उनका नाम क्या था, उनका नाम था नवाब वाजिद अली शाह, ठीक है। तो उनकी यहाँ पर डेथ के बाद जो बिरजिस कादर हैं उन्होंने अपने आप को नवाब घोषित किया। कहाँ पर? लखनऊ में। लखनऊ भी आपको उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और यहाँ से हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं श्री राजनाथ सिंह जी। सो बिरजिस कादर जो है उन्होंने अपने आप को अपने पिता के बाद, ठीक है, उनके पिता कौन थे, वाजिद अली शाह, ठीक है, उनके बाद अपने आप को जो है लखनऊ का रूलर जो है वो स्टेब्लिश किया, मतलब कि नवाब स्टेब्लिश किया। अच्छा, एक बात ये ध्यान रखिएगा कि कौन से पर्टिकुलर यहाँ पर जो ये लीडर्स हैं, है ना, और उनका यहाँ पर कौन सी प्लेस से कनेक्शन है, ये इसके ऊपर एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो याद रखिएगा नाना साहब कानपुर, फिर उसके बाद बिरजिस कादर जो है लखनऊ से हैं, He too acknowledge the suzerainty of the Bahadur Shah Zafar, मतलब कि सुजैनिटी मतलब यहाँ पर क्या होता है कि भाई हम आपके अंतर्गत यहाँ पर काम कर रहे हैं, हम आपका जो यहाँ पर पूरा का पूरा अभी यहाँ पर एक तरीके से कह सकते हैं रूल है, हम उसको मानते हैं, हम आपके अंतर्गत यहाँ पर काम करेंगे, इसको हम सुजैनिटी जो है वो यहाँ पर कहते हैं। तो जैसे नाना साहब ने यहाँ पर क्या किया था, नाना साहब ने भी ये बोल दिया था कि भाई मैं बहादुर शाह जफर जो एम्परर हैं, मुगल एम्परर, उनका एक गवर्नर हूँ। उसी तरीके से बिरजिस कादर ने भी यहाँ पर क्या कर लिया था, बहादुर शाह जफर के अंतर्गत अपने आप को एस्टेब्लिश कर लिया था कि भाई मैं इनका लिए यहाँ पर काम करता हूँ, मतलब इनका जो यहाँ पर क्या है कि रूलिंग है ना, उसको मैं यहाँ पर स्वीकार करता हूँ कि मतलब मैं इनके अंदर हूँ, ठीक है, इस तरीके से है। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई। जैसे आप ब्रिटिशर्स के केस में अगर आप देखोगे तो ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर इंडिपेंडेंस दी थी, है ना, कुछ लोगों को, कुछ लोग यहाँ पर इंडिपेंडेंट तरीके से काम कर रहे थे, लेकिन उनको ये बोला गया था कि आप जो ब्रिटिश सरकार है, क्राउन है, उसकी यहाँ पर सुजरेनिटी जो है वो आप यहाँ पर जो है मानोगे। तो ये मतलब वही हो गया कि भाई आप यहाँ पर क्या है कि हम भले यहाँ पर रूल कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है कि हम उनके अंतर्गत हैं, आप हमारे माई बाप हैं, ठीक है। तो इस तरीके की बात जो है ये बिरजिस कादर ने भी यहाँ पर बताई थी, मतलब कि जो मुगल एम्परर थे बहादुर शाह जफर, इनका रूल यहाँ पर इन्होंने एक्सेप्ट किया था। इनकी जो मदर थी, है ना, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सो बिरजिस कादर जी की जो मदर है, इनका नाम क्या है, Begum Hazrat Mahal, took an active part in organising the uprising against the British, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि बिरजिस कादर जी की जो मदर है बेगम हजरत महल, याद रखिएगा इनका भी लखनऊ से बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर कनेक्शन देखने को मिलेगा। और ये एग्जामिनेशन में बहुत क्वेश्चन आते हैं कि भाई जो यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट हुआ था उसको नहीं लखनऊ से जो है वो किसने लीड किया था, तो उनका नाम है बेगम हजरत महल। इन्होंने एक एक्टिव पार्ट लिया था ताकि जो भी यहाँ पर अपराइजिंग हो रही है, ठीक है, जो भी रिवॉल्ट यहाँ पर ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट आपको देखने को मिल रहा है वो थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग यहाँ पर हो, तो उसमें बेगम हजरत महल का भी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन था। बेगम हजरत महल को आप इस फोटो में यहाँ पर देख सकते हैं। झांसी के बारे में बात करेंगे तो आप सबको पता है Rani Lakshmibai joined the rebel sepoys and fought the British along with the Tantia Tope, the general of Nana Sahib. तो नाना साहब के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अब इनके क्या है कि एक जनरल थे, जनरल मतलब होता है मिलिट्री जनरल, जो मिलिट्री का यहाँ पर पूरा का पूरा लीड करने का काम करते हैं और मिलिट्री से रिलेटेड जो भी अफेयर्स यहाँ पर होते हैं उनको मैनेज करते हैं। तो तांत्या टोपे के साथ यहाँ पर रानी लक्ष्मीबाई जी ने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जो है वो यहाँ पर लड़ाई में पार्टिसिपेट किया था, ठीक है, याद रखिएगा। ये है रानी लक्ष्मीबाई और यहाँ पर आपको तांत्या टोपे देखने को मिलेंगे। ये फोटो में तांत्या टोपे हैं और ये काफी इंपॉर्टेंट है, इन सब चीजों के बारे में आप आगे भी पढ़ते रहोगे और अभी भी आपको पता होना चाहिए। फिर उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे मंडला रीजन, ठीक है। मंडला रीजन यहाँ पर कहाँ पर है भाई? मंडला जो है आपको जिला देखने को मिलेगा, ठीक है। आज के टाइम पीरियड पर मंडला एक जिला है और ये जो जिला है ये कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है। सो मंडला में मध्य प्रदेश में रानी अवंतीबाई लोधी ऑफ रामगढ़, ठीक है, raised and led an army of four thousand against the British who had taken over the administration of her state. मतलब यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि रानी अवंतीबाई जो है, ठीक है, ये कहाँ है? रामगढ़ फोर्ट आपको देखने को मिलेगा। सो मंडला रीजन में यहाँ पर ये रूल कर रही थी, लेकिन ब्रिटिशर्स ने क्या कर लिया था, इनके जो पर्टिकुलर स्टेट है, है ना, इसका एडमिनिस्ट्रेशन अपने हाथ में ले लिया था।
तो अब अगर आप मान लीजिए कि किसी के स्टेट का एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पर ले लोगे तो ऑब्वियसली उसको अच्छा नहीं लगेगा। तो रानी अवंतीबाई जी ने यहाँ पर क्या किया कि फोर थाउजेंड जो यहाँ पर लोग हैं, ठीक है, या सेना आप ये कह सकते हैं कि इनकी सेना में चार हज़ार लोग थे, इनको तैयार किया कि भाई हम ब्रिटिशर्स के साथ जो है वो यहाँ पर फाइट करेंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है कि रानी अवंतीबाई जो है ये मंडला रीजन की आपको देखने को मिलेंगी जो कि मध्य प्रदेश में है। The British were greatly outnumbered by the rebel forces, मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो ब्रिटिशर्स थे, है ना, आप क्योंकि आपको एक बात यहाँ पर ये समझ में आ रहा है कि हर एक जगह से जो है वो म्यूटिनी आपको देखने को मिल रही है, है ना, हर जगह से जो है अलग अलग रीजन्स में सभी लोगों ने अपने यहाँ पर जो सिपाही हैं उनको तैयार किए, जो लोकल्स लोग हैं उनको यहाँ पर तैयार किए और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट यहाँ पर आवाज़ उठाई। तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि ब्रिटिशर्स को भी यहाँ पर इतनी उम्मीद नहीं थी कि इतने बड़े स्केल पर ये रिवॉल्ट यहाँ पर हो जाएगा, तो उनको भी डर लगने लगा कि पता नहीं किस तरीके से सिचुएशन जो है वो यहाँ पर आगे बढ़ेगी। अच्छा, ये फोटो में देख सकते हैं ये रानी अवंतीबाई हैं जो कि मंडला की रानी थी। फिर उसके बाद they were defeated in a number of battles. कई जगह पर यहाँ पर क्या हुआ कि इतने सारे लोगों ने यहाँ पर इस रिवोल्ट में पार्टिसिपेट किया था कि ब्रिटिशर्स को उन्होंने कई जगह पर जो भी उनके साथ बैटल्स यहाँ पर हुई उनमें हरा दिया गया। This convinced the people that the rule of the British had collapsed for a good and gave them the confidence to take the plunge and join the rebellion. ठीक है, अब क्या हुआ कि जब अलग अलग जगह पर ये अलग अलग तरीके के रिवोल्ट यहाँ पर हो रहे थे तो वहाँ के जो लोकल लोग थे उनको पता चल रहा था कि भाई ब्रिटिशर्स जो है वो यहाँ पर हार रहे हैं। अब क्या होता है कि एक बार जब कोई हारने लगता है तो फिर क्या है कि जो बाकी के लोग हैं जो इस रिवोल्ट में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे उनको कॉन्फिडेंस यहाँ पर मिलने लगा कि यार मतलब यहाँ पर क्या है कि ब्रिटिशर्स को हम आसानी से यहाँ पर जो है वो डिफीट कर सकते हैं। तो फिर जो बचे हुए लोग थे उन्होंने भी क्या किया, इस रिवोल्ट में जो है वो पार्टिसिपेट करना स्टार्ट किया। A situation of widespread popular rebellion developed in the region of Awadh in a particular. ठीक है, मतलब जो ये यू पी वाला रीजन आपको देखने को मिलेगा ना, अवध जो रीजन था, वहां पर अगर आप देखेंगे तो ये जो पूरा का पूरा रिबेलियन था उसका सेंटर पॉइंट देखने को मिलता है, है ना। इसका मतलब बाकी रीजन में भी यहाँ पर चीजें हो रही थी, लेकिन जो अवध वाला रीजन यहाँ पर है यू पी में जो आपको देखने को मिलता है, उस जगह पर अगर आप देखोगे तो ये जो रिबेलियन था ये बहुत बड़े स्केल पर हो रहा था और ब्रिटिशर्स को यहाँ पर जो है वो काफी मजा लोग यहाँ पर चिखा रहे थे। छह अगस्त अठारह सौ सत्तावन के बारे में अगर बात करेंगे, we find a telegram sent by the Lieutenant Colonel Tytler to his commander in chief expressing the fear felt by the British. ठीक है, तो आप ये देख सकते हैं ये है लेफ्टिनेंट कर्नल टाइटलर। ठीक है, ये फोटो में आपको देखने को मिल रहे हैं। इसका मतलब यहाँ पर क्या है कि ये ब्रिटिश आर्मी जो है उससे रिलेटेड यहाँ पर एक ऑफिसर्स हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या है कि ये जो सिचुएशन आपको देखने को मिल रही है जो मैं अभी तक आपको एक्सप्लेन किया, इसको ध्यान में रखते हुए एक टेलीग्राम, टेलीग्राम मतलब एक लेटर जो है वो यहाँ पर मिला, किसका, लेफ्टिनेंट कर्नल टाइटलर का, किसको, अपने कमांडर इन चीफ को। ठीक है, मतलब अपने जो सीनियर ऑफिसर हैं उनको एक टेलीग्राम इन्होंने यहाँ पर लिखा था। उसमें यहाँ पर लिखा इन्होंने कि our men are crowded by the number opposed to them and the endless fighting, every village is held against us, the zamindars have risen to oppose us. ठीक है, मतलब इन्होंने भी यही चीजें यहाँ पर मेंशन करी है कि भाई हमारे जो यहाँ पर सोल्जर्स हैं उनको चारों तरफ से जो है वो यहाँ पर घेर लिया गया है।
जो लोकल लोग हैं, जो ज़मींदार हैं, ठीक है, जो भी अलग अलग तरीके के आपको चीफ देखने को मिल रहे हैं, वो सब हमारे अगेंस्ट में यहाँ पर आ गए हैं। तो ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो इनके टेलीग्राम में ये चीज़ यहाँ पर मेंशन करी गई है कि भाई सिचुएशन जो है वो बहुत ख़राब हो गई है, ब्रिटिशर्स जो है वो यहाँ पर सिचुएशन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं और हर जगह पर अलग अलग तरीके की जो बैटल्स यहाँ पर होती हैं उसमें ब्रिटिशर्स को डिफीट यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये एक सिचुएशन यहाँ पर बताएगी, मतलब लोगों को लगा नहीं होगा, ब्रिटिशर्स को भी इवन नहीं लगा होगा कि अठारह सौ सत्तावन में जो रिवॉल्ट यहाँ पर हुआ था उससे क्या सिचुएशन देश में यहाँ पर क्रिएट हो सकती है और इतने बड़े नंबर में लोग कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन अलग अलग तरीके के एविडेंसेस हमको यहाँ पर देखने को मिलते हैं जिसमें इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर आपको बताई गई हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। फिर उसके बाद many new leaders came up, ठीक है। अब जब क्या होता है कि रिबेल वगैरह यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, इतने सारे लोग यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि काफी सारे नए लीडर्स जो है वो भी यहाँ पर निकलकर सामने आए। जैसे एक एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है अहमदुल्ला शाह, ठीक है, आप ये फोटो में देख सकते हैं, ये है अहमदुल्ला शाह, ठीक है। और यहाँ पर बोला गया है ये एक मौलवी होते हैं, मौलवी जो है वो आप कह सकते हैं कि जो रिलीजियस गुरु होते हैं, किसमें, मुस्लिम जो कम्युनिटी यहाँ पर होती है उनके जो रिलीजियस यहाँ पर गुरु हैं उनको मौलवी कहते हैं, ठीक है। अब मौलवी फ्रॉम the Faizabad, Faizabad जो है ये यू पी में है, ठीक है। आप सभी ने राम मंदिर के बारे में सुना होगा, अयोध्या के बारे में, तो फैजाबाद जो है अयोध्या के पास ही लोकेटेड है। फिर उसके बाद है कि profess profess that the rule of the British would come to an end soon, मतलब इन्होंने भी यहाँ पर क्या किया, इन्होंने भी जो इनके यहाँ पर फॉलोअर्स थे, ठीक है, जो लोग थे, उनको यहाँ पर ये बताया कि भाई जो ब्रिटिशर्स हैं उनका जो पूरा का पूरा रूल है उसको यहाँ पर समाप्त करना बहुत ज़रूरी है। He caught the imagination of the people and raised a huge force of supporters, ठीक है, मतलब आप यही कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर लोगों का इमेजिनेशन था उसको इन्होंने यहाँ पर जो है वो पकड़ लिया है ना। जैसे क्या होता है कि मैं किसी को कुछ बता रहा हूँ, है ना, और मैं ये देख रहा हूँ कि यार मेरी बातों से जो है सामने वाले इन्फ्लुएंस यहाँ पर हो रहे हैं, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, आपको अलग अलग तरीके की चीज़ें बताऊंगा कि ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा करेंगे तो वैसा हो जाएगा, तो आप मेरे सपोर्टर बन जाओगे। और इसकी वजह से इन्होंने क्या किया कि एक बहुत बड़ा सपोर्टर का जो ग्रुप है वो यहाँ पर प्रिपेयर कर लिया। He came to Lucknow to fight the British. उसके बाद अगर आप देखेंगे तो लखनऊ में यहाँ पर आए नोडल पॉइंट्स पे, है ना, क्योंकि फैजाबाद वगैरह में जो है वो बड़े स्केल पर इतना ज़्यादा रिवॉल्ट नहीं हो रहा था, इसलिए इन्होंने यहाँ पर क्या सोचा कि भाई हम क्या करते हैं कि हम लोग यहाँ पर लखनऊ चलते हैं और लखनऊ में ब्रिटिशर्स के साथ जो है वो लड़ाई लड़ेंगे। तो याद रखिएगा अहमदुल्ला शाह जो है ये फैजाबाद से रिलेटेड है और एक मौलवी थे जिन्होंने यहाँ पर अपनी बातों से लोगों का सपोर्ट यहाँ पर जीता और यहाँ पर लोगों को तैयार किया कि हम ब्रिटिशर्स के साथ जो है वो यहाँ पर लड़ाई करने वाले हैं, और फाइनली जो है वो लखनऊ यहाँ पर पहुंच गए। फिर उसके बाद in Delhi a large number of Ghazis और religious warriors came together to wipe out the white people, ठीक है। आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर गाजीज थे, ठीक है, या फिर जिनको आप यहाँ पर क्या बोलते हैं रिलीजियस वॉरियर्स, ठीक है, जो यहाँ पर धर्म से रिलेटेड यहाँ पर आपको वॉरियर्स देखने को मिलेंगे, वो लोग यहाँ पर क्या हुए, वो सब यहाँ पर आ गए कि भाई जो व्हाइट पीपल है, मतलब कि जो यहाँ पर इंग्लिश लोग देखने को मिलेंगे, अंग्रेज देखने को मिलेंगे, उनको हम यहाँ पर क्या करेंगे, उनको जो है वो पूरी तरीके से समाप्त करेंगे।
जैसे इसमें एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, इनका नाम है बखत खान, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है ये, इनका नाम भी आप जो है इतिहास में देखते रहेंगे और एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन वगैरह है इनके ऊपर पूछा जाता है। A soldier from Bareilly took charge of a large force of fighter who came to Delhi. मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जितने भी अलग अलग तरीके के फाइटर्स यहाँ पर दिल्ली में आए थे, है ना, उन सब का लीडर जो है वो यहाँ पर कौन बने, वो बने बखत खान। बखत खान मतलब क्या है कि एक सोल्जर हैं और इनको आप ये कह सकते हैं कि जो भी फाइटर्स थे, है ना, जैसे सेनापति आपने एक शब्द यहाँ पर सुना होगा, ठीक है, जिसको आप ये कह सकते हैं कि कमांडर, जो भी यहाँ पर आपकी फौज है ना उसके कमांडर जो है वो सेनापति होते हैं। तो बखत खान ने रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर ली कि जितने भी फाइटर्स यहाँ पर दिल्ली में आए हैं उनको हम यहाँ पर क्या करेंगे, उनको लीड मैं करूंगा। He became a key military leader of the rebellion. मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है, मिलिट्री लीडर का रूप यहाँ पर जो है इस पूरे के पूरे रिवॉल्ट में निभा रहे थे। मतलब कि किस तरीके से अटैक करना है, क्या चीजें करनी है, सब कुछ प्लानिंग जो है वो बखत खान की आपको देखने को मिलेंगी। ये फोटो में ऊपर वाली जो फोटो है ये बखत खान जी की फोटो है। बिहार में अगर आप देखोगे, बिहार की बात करेंगे, बिहार की राजधानी पटना है। An old zamindar Kunwar Singh join the rebel sepoys and battle with the British for many month, ठीक है। तो ये आप फोटो में देख सकते हैं, इनका नाम है कुंवर सिंह, ठीक है। तो कुंवर सिंह जी ने जो है ये क्या है, ये एक जमींदार थे। जमींदार मतलब लैंडलॉर्ड, लैंडलॉर्ड मतलब जिनके पास जमीन वगैरह होती थी, है ना, वो उस तरीके का काम यहाँ पर गांव में करते थे। तो इन्होंने भी क्या किया कि जो रिबेल सिपाहीज थे, मैंने आपको बताया था कि जो लोकल लोग हैं वो भी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो उसी तरीके से कुंवर सिंह जी ने भी यहाँ पर क्या किया कि जो सिपाहीज थे इनको यहाँ पर ज्वाइन किया और फिर उसके बाद यहाँ पर क्या है कि जो ब्रिटिश आर्मी है उससे कई महीनों तक यहाँ पर ये लड़ाई करते रहे। Leaders and fighters from across the land join the fight. मतलब कि आप ये कह सकते हैं कि जो भी अलग अलग तरीके के लीडर्स थे, जो भी फाइटर्स थे, जो भी लोकल लोग यहाँ पर थे, जहां पर भी उनको जगह मिल रही थी वहां पर जाकर इस पूरे के पूरे रिवॉल्ट में वो पार्टिसिपेट कर रहे थे कि भाई हम सब लोग यहाँ पर ये देख लें कि भाई अगर हमको यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिली है कि ब्रिटिशर्स को हम अपने देश से जो है वो यहाँ पर बाहर कर सकते हैं, तो हमें अच्छी तरीके से यहाँ पर पार्टिसिपेट करना चाहिए और जो दूसरे लोग यहाँ पर लड़ाई लड़ रहे हैं, ठीक है, उनको यहाँ पर यहाँ जो है वो थोड़ा सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, तो उससे यहाँ पर क्या होगा कि हमारा जो कंट्रोल है वो हमारे देश में स्टेब्लिश होता हुआ दिखाई देगा। तो मतलब अभी तक मैंने जो आपको इस हेडिंग के तहत यहाँ पर समझाया है ना, mutiny becomes a popular rebellion, तो यहाँ पर क्या है कि इसमें मैंने ये बताया कि भारतीय जो लोग थे उन्होंने यहाँ पर किस तरीके से अपना डोमिनेंस दिखाया है ना, मतलब कि जो ब्रिटिशर्स हैं उनके यहाँ पर छक्के छुड़ा दिए, है ना, ब्रिटिशर्स को एकदम परेशान कर दिया, उनको अलग अलग तरीके की बैटल्स में जो है वो यहाँ पर क्या है कि हराया। लेकिन अगर मान लीजिए कि अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट है अगर वो सक्सेसफुल रिवॉल्ट यहाँ पर हो जाता तो उन्नीस सौ सैंतालीस जब हमें आज़ादी मिली तब तक हमको इंतजार ही नहीं करना पड़ता, बहुत पहले ही हम यहाँ पर आज़ाद हो जाते। लेकिन कुछ तो कारण रहे होंगे जिसकी वजह से ब्रिटिशर्स ने इस पर्टिकुलर रिबेल को जो है वो यहाँ पर क्या कर दिया, दबा दिया। तो अब हम यहाँ पर बात करेंगे, एक हेडिंग है यहाँ पर the company fights back, ठीक है, आपकी बुक में ये हेडिंग लिखी हुई है। इस हेडिंग के तहत अब हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे और हम ये देखेंगे कि जो पूरा का पूरा रिबेल यहाँ पर हुआ था, है ना, इसको यहाँ पर कंट्रोल कैसे किया ब्रिटिशर्स ने, कौन कौन सी पॉलिसीज उन्होंने अप्लाई, है ना, कौन कौन से प्लान उन्होंने यहाँ पर एग्जीक्यूट किए। अब वो चीज हम इस हेडिंग के तहत यहाँ पर पढ़ने वाले हैं।
Unnerved by the scale of the upheaval, the company decided to repress the revolt with all, ठीक है, it's might. मतलब यहाँ पर क्या है कि जिस तरीके से सिचुएशन देश में यहाँ पर क्रिएट हो रही थी, जिस तरीके से यहाँ पर ये रिवॉल्ट हो रहे थे, ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर ये डिसाइड किया कि हम अपना जो भी हमारे पास चीज़ें अवेलेबल है, जो भी रिसोर्सेज हैं, हमें जो भी करना पड़े हम क्या करेंगे, ये जो पर्टिकुलर अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट यहाँ पर हुआ है इसको हम किसी ना किसी तरीके से यहाँ पर दबाएंगे। ये चीज़ किसने डिसाइड कर ली? ब्रिटिशर्स ने। ब्रिटिशर्स ने ये बोला कि भाई हमें कोई चीज़ मैटर नहीं करती, हम ये चाहते हैं कि रिवॉल्ट हो, अगर भाई यहाँ पर क्या होगा फिर तो हमें जाना पड़ेगा यहाँ से, फिर तो काफ़ी दिक्कत हो जाएगी। It brought reinforcement from the England, pass new laws so that the rebels could be convicted with ease and then moved into the strong centers of the revolt. मतलब यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने बोला कि रीइंफोर्समेंट करो, थोड़ा जो सोल्जर्स वगैरह है है ना, या लड़ाई करने के लिए जो भी यहाँ पर थोड़े से इक्विपमेंट वगैरह की जरूरत होगी, है ना, वो इंग्लैंड से मंगाए गए। इन्होंने क्या किया कि अलग अलग तरीके की जो कानून है वो यहाँ पर पास किए। कानून में यहाँ पर क्या किया, उसको ईज किया गया कि भाई मान लीजिए कि अगर कोई रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट कर रहा है और ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि उनको पकड़ लिया, तो उसमें क्या है कि उनको सीधे जो है वो कन्विक्ट किया जाए। कन्विक्ट मतलब उनको सीधे यहाँ पर सजा दी जाए, उसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं होनी चाहिए। उनको जिसको भी पकड़ो सीधे एग्जीक्यूट कर दो, सीधे उनको खत्म कर दो। इस तरीके के इन्होंने कानून यहाँ पर पास किए। और फिर धीरे धीरे जो भी यहाँ पर स्टॉर्म सेंटर्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, जैसे लखनऊ हो गया, दिल्ली हो गया, ये सारे रीजन्स में उन्होंने प्रवेश करना स्टार्ट किया, जहां से रिवॉल्ट बड़ी स्केल में जो है वो यहाँ पर आगे बढ़। मतलब आसपास के क्षेत्र में तो क्या है कि छोटे लेवल पर चीजें हो रही थी, लेकिन कुछ यहाँ पर जो नोडल सिटीज थी या नोडल सेंटर्स थे जहां पर रिवॉल्ट जो है उसकी इंटेंसिटी आपको ज्यादा देखने को मिल रही थी, तो इन्होंने क्या किया कि उन सेंटर्स में पहुंचना यहाँ पर स्टार्ट किया, उसको दबाना यहाँ पर स्टार्ट किया। Delhi was recaptured from the rebel forces in September eighteen fifty seven. ठीक है, मई में हमने ये पूरा का पूरा जो रिवॉल्ट है वो यहाँ पर स्टार्ट किया था, लेकिन आप देख सकते हैं कि सितंबर आते आते सितंबर अठारह सौ सत्तावन तक यहाँ पर क्या किया कि ब्रिटिशर्स ने दिल्ली जो कि एक इंपॉर्टेंट लोकेशन थी इसको रिकैप्चर कर लिया, है ना। मतलब अब ये जो चीज है वो किसके कंट्रोल में आ गई है, वो ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में वापस आपको दिल्ली यहाँ पर देखने को मिलता है। तो आप ये कह सकते हैं कि जो भी रीइंफोर्समेंट वगैरह यहाँ पर आया था, जो भी स्ट्रेटेजी इन्होंने यहाँ पर फॉलो करी थी, उसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि चीजें जो हैं वो इनके कंट्रोल में आने लग गई और दिल्ली को इन्होंने सितंबर अठारह सौ सत्तावन में रिकैप्चर कर लिया। Last Mughal emperor Bahadur Shah Zafar was tried in court and sentenced to life imprisonment. ठीक है, मतलब कि ये बहादुर शाह जफर हैं, ठीक है, आपको फोटो में देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ कि इनको जो है वो कोर्ट वगैरह में जो है वो ट्राई किया गया, ठीक है, मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो कोर्ट के जो काम होते हैं वो सब चीज़ें यहाँ पर कंप्लीट करी गई और आप ये कह सकते हैं कि इन्हें उम्र कैद की सजा यहाँ पर सुनाई गई, है ना। लाइफ इम्प्रिजनमेंट जो होता है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया गया। He and his wife, ठीक है, इनकी वाइफ का नाम क्या था, इनकी वाइफ थी बेगम जीनत महल, Were sent to prison in Rangoon in October eighteen fifty eight. आप सभी लोगों ने यहाँ पर कहानियां सुनी होंगी कि उनको जो है वो काला पानी की सजा यहाँ पर दे दी गई थी, तो रंगून यहाँ पर भेज दिया गया। रंगून जो है ये म्यांमार में है, पहले म्यांमार की राजधानी रंगून थी, फिर यंगून हुई। आज के टाइम पीरियड पर जो म्यांमार की कैपिटल है वो नेपीडॉ आपको देखने को मिलेगी। सो रंगून जो है वो यहाँ पर क्या है कि पहले भारत का ही पार्ट था, ठीक है, बाद में हमने बर्मा जो है जिसको हम म्यांमार बोलते हैं वो अलग किया गया, लेकिन रंगून जो है वहां पर इनको काला पानी की सजा दी गई उम्र कैद की। कब की गई भाई? अक्टूबर अठारह सौ अट्ठावन में इनको यहाँ पर भेजा गया। Bahadur Shah Zafar died in the Rangoon jail in November eighteen sixty two, और उनकी मौत जो है वो यहाँ पर आपको वहीं रंगून जेल में होती हुई देखने को मिली। तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि बहादुर शाह जफर जो है वो थोड़ा सा ओल्ड लीडर थे, है ना, मतलब बुजुर्ग व्यक्ति थे। अब उनका यहाँ पर क्या था कि कब जाना है कब नहीं जाना है, वो तो मतलब जाने ही वाले थे, बिल्कुल उनकी डेथ यहाँ पर होने वाली थी, है ना। लेकिन यहाँ पर क्या है कि रिवॉल्ट में जो है उनको यहाँ पर लीडर बना दिया गया। और दूसरी बात यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि वहीं पर जब उनको काला पानी की सजा दी गई उम्र कैद की, तो वहीं पर अठारह सौ बासठ में उनकी डेथ आपको देखने को मिली। आपकी बुक में ये फोटो यहाँ पर दी गई है, तो बोला गया है कि British forces attack the rebels who had occupied the Red Fort on the right and Salimgarh Fort in Delhi on the left, ठीक है। तो ये देखो, ये आपको यहाँ पर ये रेड फोर्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये रेड फोर्ट है। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, ये आपको सलीमगढ़ फोर्ट देखने को मिलेगा। तो रिबेल्स ने इसको यहाँ पर क्या कर लिया था, ऑक्यूपाई कर लिया था, ठीक है। और ब्रिटिशर्स ने क्या किया, अटैक करके ये दोनों चीजें जो है वो अपने कंट्रोल में यहाँ पर ली। तो उसी टाइम पीरियड का एक फोटो है जो आपके सामने यहाँ पर प्रेजेंट किया गया है। फिर उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि the siege train reaches Delhi, मतलब आप ये कह सकते हैं कि इस फोटो में यहाँ पर ये दिखाया गया, मैंने आपको बताया ना, इन्होंने बोला कि भाई हमें थोड़ा रीइंफोर्समेंट वगैरह यहाँ पर दो, ठीक है, मतलब जो भी अलग अलग तरीके की कैवलरी वगैरह होती है, है ना, जो तोप वगैरह यहाँ पर होती हैं, वो चीज़ें प्रोवाइड करो। तो इस तरीके से ब्रिटिशर्स ने ये सब चीज़ें यहाँ पर मंगवा ली थी ताकि रिबेल को अच्छी तरीके से कंट्रोल यहाँ पर किया जाए। तो ये वही सब चीज़ें हैं जो यहाँ पर पहुँचती हुई आपको लोकेशन पर देखने को मिल रही हैं। The recapture of Delhi however did not mean that the rebellion died down after that. मतलब ऐसा नहीं है कि दिल्ली को अगर आपने यहाँ पर क्या कर लिया कि रिकैप्चर कर लिया तो क्या होगा कि ये जो पूरा का पूरा रिबेलियन था, ये जो रिवॉल्ट यहाँ पर हो रहा था वो यहाँ पर शांत हो जाएगा, है ना। कि ब्रिटिशर्स ने क्या कर लिया कि दिल्ली कैप्चर कर ली तो अब यहाँ पर क्या है कि सब चीजें यहाँ पर खत्म हो जाएंगी। People continue to resist and battle the British, ठीक है, लोगों ने यहाँ पर क्या है कि जो भी इनका रेजिस्टेंस था उसको यहाँ पर कंटिन्यू रखा और जो ब्रिटिशर्स थे उनके साथ लड़ाई जो है वो अपनी यहाँ पर कंटिन्यू रखी। The British had to fight for two years to suppress the massive forces of popular rebellion. मतलब यहाँ पर क्या है कि अठारह सौ सत्तावन में ये रिवॉल्ट यहाँ पर स्टार्ट हुआ था, करीब इनको दो साल यहाँ पर लग गए इस पूरे के पूरे रिवॉल्ट को, रिबेलियन को जो है वो यहाँ पर दबाने के लिए, है ना। मतलब ब्रिटिशर्स को काफी समय यहाँ पर लग गया। और लखनऊ को अगर हम देखेंगे तो लखनऊ जो भी एक यहाँ पर नोडल सेंटर था, इसको मार्च अठारह सौ अट्ठावन में जो है वो यहाँ पर ब्रिटिशर्स ने अपने कंट्रोल में कर लिया, है ना। जैसे सितंबर में अगर आप देखोगे, ठीक है, सितंबर अठारह सौ सत्तावन में तो यहाँ पर क्या हुआ था, दिल्ली आ गया था, है ना। उसी तरीके से लखनऊ में अगर आप देखोगे तो लखनऊ का जो टाइम पीरियड है ये मार्च अठारह सौ अट्ठावन का है, उस टाइम पीरियड पर लखनऊ जो है ये कंट्रोल कर पाए।
Rani Lakshmibai was defeated and killed in June eighteen fifty eight, ठीक है। रानी लक्ष्मीबाई जी को यहाँ पर जो है जून अठारह सौ अट्ठावन में यहाँ पर क्या है कि इनको वीरगति जो है वो यहाँ पर प्राप्त हुई है ना। और रानी लक्ष्मीबाई जी की जो है यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि इनकी जो समाधि है वो ग्वालियर में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। सो रानी लक्ष्मीबाई जी को भी यहाँ पर यहाँ पर क्या कर दिया, ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर डिफीट कर दिया, मतलब धोखे से जो है इनको यहाँ पर मार दिया था। सिमिलर फेट जो है वो यहाँ पर रानी अवंतीबाई जी के लिए भी था। रानी अवंतीबाई जो है वो मंडला की आपको रानी देखने को मिलेगी, मंडला मध्य प्रदेश में है, ठीक है। रामगढ़ फोर्ट इन्हीं से एसोसिएटेड है। Who after initial victory in Kheri choose to embrace death when surrounded by the British on all sides, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर क्या है कि जब इनिशियल फेज यहाँ पर था तो उसमें इनको जीत मिली थी, है ना, लेकिन उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि जो ब्रिटिशर्स ने इनको चारों तरफ से यहाँ पर घेर लिया तो इनकी जो सहायिका थी और ये इन्होंने अपने आप को जो है मतलब आप ये कह सकते हैं कि चाकू से अपनी हत्या यहाँ पर कर ली थी, खुद ही कर ली थी, मतलब ब्रिटिशर्स के चंगुल में यहाँ पर ये नहीं फंसी। तांत्या टोपे जी जिन्होंने यहाँ पर किसकी मदद करी थी, रानी लक्ष्मीबाई जी की मदद करी थी, escape to the jungles of central India and continue to fight a guerrilla war with the support of many tribal and peasant leaders, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि तांत्या टोपे जी के बारे में अगर हम देखेंगे तो जो सेंट्रल इंडिया है है ना, इसके जंगलों में यहाँ पर चले गए और वहां पर क्या हुआ कि गुरिल्ला वॉर जो है इन्होंने यहाँ पर लड़ा, ठीक है। गुरिल्ला वॉर जो है वो यहाँ पर क्या है कि काफी सिग्निफिकेंट एक वॉर का जो है तरीका होता था। जैसे मान लीजिए कि आप जा रहे हैं, ठीक है, एकदम से क्या होगा कि आपके ऊपर अटैक होगा, ठीक है, फट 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 आपके ऊपर अटैक किया और उसके बाद सबके सब भाग जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि वो लोग कहाँ चले गए। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या है कि मतलब छुप के जो लड़ाई यहाँ पर लड़ी जाती है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं यहाँ पर गुरिल्ला वॉर। जैसे क्या है कि मैंने एक डॉक्यूमेंट्री यहाँ पर देखी थी, उसमें क्या है कि जैसे एक आ, कोई जानवर वगैरह होता है और वो बहुत खतरनाक है, उसको पकड़ना बिल्कुल मतलब मुश्किल है, तो ये लोग क्या करते हैं कि गुरिल्ला वॉर जो मेथड्स होती है ना उनके तहत ही उसको मारते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं कि जैसे एक मैंने स्टोरी पढ़ी थी, उसमें एक हाथी था, तो हाथी बहुत बड़ा था तो उसको मारना था, तो वो लोग क्या करते थे कि ऐसे ही आते थे, एकदम से अटैक करते थे, फिर छुप जाते थे, तो हाथी को पता भी नहीं चलता था कि वो किस तरीके से यहाँ पर क्या है कि ये अटैक उसके ऊपर हुआ। तो गुरिल्ला वॉर से जो है ब्रिटिशर्स को कंट्रोल करने के लिए बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर चीज़ें करी गई थी और तांत्या टोपे जी जो थे वो यहाँ पर माहिर थे और ट्राइबल और जो भी पीजेंट लीडर्स आपको देखने को मिलेंगे, किसानों के लीडर देखने को मिलेंगे, उन्होंने उनकी यहाँ पर इस पर्टिकुलर काम में बहुत मदद करी। और इसी में अगर आप देखेंगे तो इनको यहाँ पर क्या किया गया कि अप्रैल अठारह सौ उनसठ में, अठारह सौ सत्तावन में ये रिवॉल्ट यहाँ पर स्टार्ट हुआ था और अप्रैल अठारह सौ उनसठ में तांत्या टोपे जो जो हैं उनको यहाँ पर कैप्चर किया गया और फाइनली जो है वो ब्रिटिशर्स ने इनको भी यहाँ पर मार दिया। तो अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि बैटल तो जो है वो यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन में स्टार्ट हुआ है ना, लेकिन सब लोगों जो अलग अलग तरीके के लोग यहाँ पर थे, जो इंपॉर्टेंट लीडर्स आपको देखने को मिलेंगे, फाइटर्स आपको देखने को मिलेंगे, उन पर कंट्रोल पाने के लिए काफ़ी समय जो है वो यहाँ पर ब्रिटिशर्स को लग गया, करीब दो साल का टाइम जो है वो यहाँ पर लगता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन एक चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि पहले क्या हो रहा था कि जो हमारे अलग अलग तरीके के फाइटर्स हैं, जो रिबल्स आपको देखने को मिलेंगे, ये ब्रिटिशर्स को यहाँ पर हरा रहे थे, जिसकी वजह से बाकी लोग यहाँ पर मोटिवेट हो रहे थे कि भाई हमें भी इस पर्टिकुलर रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट करना चाहिए।
है ना। जैसे मतलब सामने वाला जीतता हुआ दिखाई दे रहा है तो लोगों को भी यहाँ पर ये उत्साह आया कि मैं भी यहाँ पर इस पर्टिकुलर रिवोल्ट में पार्टिसिपेट करता हूँ। लेकिन फिर अभी आपको मैंने यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो बताई, है ना। रानी लक्ष्मीबाई जी के बारे में बताया, रानी अवंतीबाई के बारे में बताया, तांत्या टोपे के बारे में बताया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि अब जो रिबेल्स हैं ना उनको डिफीट यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो अब क्या होंगे, लोग डीमोटिवेट होंगे कि भाई मुझे यहाँ पर क्या करना है कि इस रिवोल्ट में पार्टिसिपेट नहीं करना है, नहीं तो मैं भी यहाँ पर समाप्त हो जाऊंगा, ठीक है। तो ये वही वाला पॉइंट लिखा गया है कि just as a victories against the British had earlier encourage rebel rebellion, the defeat of the rebel forces encourage desertion, ठीक है। तो लोगों ने यहाँ पर क्या किया कि पार्टिसिपेट करना जो है वो यहाँ पर बंद कर दिया। The British also tried their best to win back the loyalty of the people. मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि आप ये कह सकते हैं कि जो लॉयल्टी थी, है ना, मतलब जो लोग यहाँ पर वफा, क्योंकि अगर मान लीजिए कि यहाँ पर क्या है कि लोग नाराज होते, है ना, और ब्रिटिशर्स अगर यहाँ पर जीत भी जाते तो उससे कोई फायदा ही नहीं होता। ब्रिटिशर्स जिस तरीके से अपना रूल यहाँ पर इस्टेब्लिश कर रहे थे वो हो ही गई नहीं, है ना, क्योंकि राजा जो है वो राजा क्यों है, क्योंकि जनता यहाँ पर क्या है कि उसके ऊपर विश्वास करती है, जनता जो है वो राजा के प्रति वफादार है। तो ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर यही चाहा कि भाई हम क्या करेंगे कि जो लॉयल्टी है, जो वफादारी है लोगों की, उसको हम यहाँ पे वापस जो है वो रिगेन करें, है ना, क्योंकि अभी लॉयल्टी तो चली गई थी, तभी तो यहाँ पर क्या हुआ था, ये रिवॉल्ट आपको देखने को मिल रहा है। तो ब्रिटिशर्स ने इस चीज़ के ऊपर भी काम किया। सो, इन्होंने यहाँ पर इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए क्या किया, they announce rewards for the loyal land land holders would be allowed to continue to enjoy traditional rights over their lands, ठीक है। मतलब इन्होंने यहाँ पर ये बोल दिया कि भाई देखिए जो लॉयल यहाँ पर लैंड होल्डर्स होंगे, मतलब जिनके पास यहाँ पर ज़मीन वगैरह है, हम यहाँ पर ये अनाउंस करते हैं कि अगर अपनी वफादारी आप हमारे प्रति रखोगे तो आपकी जो ट्रेडिशनल यहाँ पर राइट्स हैं, है ना, आपके लैंड्स के ऊपर आप उसको एंजॉय करोगे, हम लोग यहाँ पर कोई हस्तक्षेप जो है वो यहाँ पर नहीं करेंगे। तो इस तरीके की अनाउंसमेंट जो है वो ब्रिटिशर्स के द्वारा की गई, ताकि जो लैंड होल्डर्स वगैरह हैं इनका विश्वास जो है वो ब्रिटिश सरकार में यहाँ पर बना रहे। और जो ब्रिटिशर्स हैं, ठीक है, वो यहाँ पर क्या करेंगे कि अलग अलग तरीके के अनाउंसमेंट करके अलग अलग तरीके के जो प्रिविलेजेस हैं, प्रॉफिट्स हैं, वो लोगों को प्रोवाइड करेंगे ताकि लोग खुश रहें। और लोग खुश रहेंगे तो वो ऑब्वियसली यहाँ पर क्या होगा कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है या ईस्ट इंडिया कंपनी आपको देखने को मिलेगा उसके प्रति वफादार आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर इन्होंने अनाउंस करी। Those who had rebelled were told that if they submitted to the British and if they had not killed any white people, they would remain safe and their rights and claims to land would not be denied. मतलब यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने ये भी बोल दिया कि भाई अगर मान लीजिए कि आप यहाँ पर क्या है कि आपने रिबेल किया है, है ना, और यहाँ पर क्या है कि अगर आप अपने आप को जो है वो ब्रिटिश को जो है वो सबमिट कर देते हो, मतलब कि ब्रिटिशर्स को जो है वो अपने आप को हैंड ओवर आप यहाँ पर कर दोगे। दूसरी बात, और अगर आपने यहाँ पर जो है वो किसी भी वाइट को नहीं मारा होगा, है ना, and if they had not killed any white people, वो यहाँ पर क्या रहेंगे, बिल्कुल सेफ रहेंगे। जैसे दो लोग हैं, एक मैं हूं, मैंने सोच लिया कि चलो भाई हम क्या करते हैं कि ब्रिटिशर्स को अपने आप को सबमिट कर देते हैं, हैंड ओवर कर देते हैं।
तो अब दो कंडीशन यहाँ पर बनेगी। पहली कंडीशन बनेगी कि क्या इसने किसी जो वाइट है उसको मारा है क्या, अगर मारा है तो फिर मैं नहीं बचूंगा, ठीक है, और अगर मैंने नहीं मारा किसी वाइट को तो मैं यहाँ पर सेफ रहूंगा। इस तरीके के अनाउंसमेंट ब्रिटिशर्स के द्वारा की गई। और यहाँ पर यह भी बोला गया their rights and claims to the land would not be denied, ठीक है। जैसे यहाँ पर ये लैंड होल्डर्स के बारे में इन्होंने बताया था ना कि आपको ट्रेडिशनल जो राइट्स हैं वो यहाँ पर मिले रहेंगे, इसी तरीके से बाकी लोगों के लिए इन्होंने यहाँ पर ये अनाउंसमेंट करी कि भाई आपके जो भी राइट्स हैं, जो भी क्लेम्स हैं, किसको लेकर, लैंड को लेकर, जमीन को लेकर, उसको ले आपको डिनाई नहीं किया जाएगा, आप उस चीज़ को यहाँ पर अलाउ करूँगा, ठीक है, मतलब आप उस चीज़ को यहाँ पर कंटिन्यू कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं आएगी। इस तरीके से ब्रिटिशर्स ने अपनी बात यहाँ पर रखी। Nevertheless hundreds of sepoys, rebels, nawabs and rajas were tried and hanged. मतलब बहुत सारे जो यहाँ पर सिपाही थे, बहुत सारे जो रिबल्स आपको देखने को मिलेंगे, नवाब देखने को मिलेंगे, राजास देखने को मिलेंगे, उन सबको पकड़ा गया और उन सबको जो है वो यहाँ पर फांसी की जो सजा है वो यहाँ पर सुनाई गई, ठीक है। तो इस तरीके की चीजें यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट था, जब ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर क्या किया कि फाइट बैक किया है ना, तो उस टाइम पीरियड पर आप देख सकते हैं कि सिचुएशन ऐसी यहाँ पर गंभीर हो गई थी। आप इस फोटो में देख सकते हैं ब्रिटिश ट्रूप ब्लो अप, ठीक है, Kashmiri Gate to enter Delhi, है ना। जैसे दिल्ली में अगर आपको यहाँ पर क्या करना है कि एंटर करना है, तो ये जो कश्मीरी गेट है आज भी आपको देखने को मिलेगा कश्मीरी गेट, तो इसको यहाँ पर क्या कर दिया था इन्होंने, उड़ा दिया था, ताकि लोग यहाँ पर क्या कर पाए कि जो दिल्ली में एंट्री यहाँ पर है यहाँ पर बंद हो जाए, क्योंकि दिल्ली में यहाँ पर क्या है कि अगर दिल्ली में लोग एंटर करेंगे तो रिवॉल्ट वाली सिचुएशन दोबारा यहाँ पर क्रिएट हो सकती है। तो इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए जो कश्मीरी गेट है इसको यहाँ पर जो है आप ये कह सकते हैं कि इसको ब्लो अप कर दिया गया था। अब क्या हुआ कि जब अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट यहाँ पर हुआ, ब्रिटिशर्स ने कैसे फाइट बैक किया, अब उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ है ना, मतलब चीज़ों के ऊपर जो ब्रिटिशर्स का कंट्रोल है वो आपको देखने को मिला, लेकिन उसके बाद किस तरीके की सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट हुई अब उसके बारे में हम बात करेंगे। सो, यहाँ पर बात हो रही है aftermath. The British had regained control of the country by the end of eighteen fifty nine, but they could not carry on ruling the land with the same policies anymore. मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स ने पूरा का पूरा जो रिवॉल्ट था उसको अठारह सौ उनसठ तक इन्होंने पूरी तरीके से दबा दिया था, लेकिन इनकी जो पॉलिसीज थी वो गलत थी, और इसी वजह से तो आप ये कह सकते हैं कि जो लोग थे उन्होंने यहाँ पर रिवॉल्ट किया था ना। अगर सब कुछ सही तरीके से चल रहा होता तो लोग रिवॉल्ट नहीं करते। तो ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर ये डिसाइड किया कि जो भी हमारे पॉलिसीज थी, जो भी हमारे लॉज यहाँ पर चल रहे थे, हम क्या करेंगे कि उन तरीकों से यहाँ पर चीज़ों को अब कंटिन्यू नहीं करेंगे, अब उसमें हमको चीज़ें जो है वो बदलने की यहाँ पर ज़रूरत है। तो अब एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि भाई जो अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट हुआ था उसके बाद जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने यहाँ पर कौन कौन से चेंजेस थे जिसको इंट्रोड्यूस यहाँ पर किया। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको पता होना चाहिए। सो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने पहला जो इंपॉर्टेंट चेंज था वो ये था कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है, ब्रिटिश पार्लियामेंट कहां पर मिलेगी, इंग्लैंड में। Pass the new act in eighteen fifty eight, एक नया एक्ट जो है वो यहाँ पर क्या हुआ कि अठारह सौ अट्ठावन में पास हुआ, जिसको हम बोलते हैं government of India act eighteen fifty eight.
And transferred the powers of the East India Company to the British Crown in order to ensure a more responsible management of Indian affairs. ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, है ना, इसके पास जो अधिकार थे, जो पावर थी, वो इनसे छीन ली गई। अभी तक ईस्ट इंडिया कंपनी रूल कर रही थी, है ना, मतलब उनका जो ट्रेडिशनल काम था वो यही था कि भाई भारत में जो भी अफेयर्स हैं उनका मैनेजमेंट आपको करना है। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो है ना, उसके अधिकार यहाँ पर छीन लिए गए और उन अधिकारों को जो है वो ब्रिटिश क्राउन, ब्रिटिश क्राउन मतलब जो क्वीन एलिजाबेथ आपको देखने को मिलती है आज के टाइम पीरियड पर, ठीक है, उस टाइम पीरियड पर क्वीन जो है वो दूसरी थी, विक्टोरिया आपको देखने को मिलती है, तो उनको यहाँ पर ट्रांसफर कर दिया गया। मतलब ये बोला गया कि भाई जो भी यहाँ पर ये इंडियन अफेयर्स होंगे, मतलब भारत में जो भी चीजें यहाँ पर होंगी वो ब्रिटिश पार्लियामेंट में डिस्कस की जाएंगी और उनके बेसिस पे इनका इंप्लीमेंटेशन होगा। मतलब यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो अब अपने हिसाब से कुछ यहाँ पर डिसाइड नहीं करेगी। अब यहाँ पर क्या होगा कि जो यहाँ पर क्राउन है, है ना, जो पार्लियामेंट आपको देखने को मिलेगा, जो रानी आपको देखने को मिलेंगी, उनके बेसिस पे क्या है कि भारतीय जो अफेयर्स हैं, है ना, जो भी यहाँ पर काम होगा, एडमिनिस्ट्रेशन होगा, उन चीज़ों को मैनेज किया जाएगा। तो ये एक बहुत ही एक इंपॉर्टेंट जो है आप ये कह सकते हैं कि स्टेप था। मतलब अभी तक ईस्ट इंडिया कंपनी कंट्रोल कर रही थी चीज़ों को, अब यहाँ पर क्या होगा कि जो ब्रिटिश क्राउन है वो यहाँ पर चीज़ों को मैनेज करेगा। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। ये अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट हुआ था उसके बाद देखने को मिला। अब member of the British cabinet was appointed Secretary of State for India and made responsible for all matters related to the government of India. मतलब यहाँ पर क्या है, ब्रिटिश कैबिनेट, ब्रिटिश कैबिनेट मतलब जैसे भारत का कैबिनेट है, है ना, कैबिनेट मतलब मंत्रियों का जो समूह होता है, जिसमें जैसे आपके होम मिनिस्टर हो गए, फाइनेंस मिनिस्टर हो गए, ये सब लोग कैबिनेट में आते हैं। इसी तरीके से जो ब्रिटिश पार्लियामेंट थी वहां पर भी एक कैबिनेट था। तो उसी में से जो कैबिनेट में से ही एक पर्सन जो था उसको यहाँ पर क्या किया गया, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है वो इंडिया के लिए अपॉइंट किया गया। मतलब उनमें जो कैबिनेट है तो उसी कैबिनेट में एक पोस्ट यहाँ पर क्रिएट करी गई, किसका, secretary of state for India, कि भारत में जो भी अफेयर्स यहाँ पर होंगे, जो भी यहाँ पर काम हो रहा है, जो भी एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पर हो रहा है, वो कौन देखेगा, वो देखेगा secretary of state for India. और वो फिर क्या करेगा, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है या फिर जो क्वीन है उनको यहाँ पर इन्फॉर्म करेगा कि भाई इस तरीके से भारत में यहाँ पर ये काम चल रहा है। तो याद रखिएगा secretary of state for India जो है ये अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट के बाद ये पोस्ट यहाँ पर क्रिएट करी गई ताकि भारत में जो भी यहाँ पर मैटर्स हैं उनको कैसे मैनेज करना है वो चीजें यहाँ पर देखी जाए। ठीक है, एक बात ये ध्यान रखना है। He was given a council to advise him called the Indian Council. अब यहाँ पर क्या होगा कि अकेले तो ये काम कर नहीं पाएंगे क्योंकि भारत छोटा तो था नहीं, तो इसीलिए इनको यहाँ पर क्या किया गया, इनको एक काउंसिल जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड की गई ताकि इनको यहाँ पर एडवाइस दे सकें, और जिसको यहाँ पर इंडिया काउंसिल जो है वो कहते हैं। मतलब ये काउंसिल क्या करेगा कि जो इंडिया के से रिलेटेड यहाँ पर मैटर्स हैं उनको यहाँ पर पढ़ेगा और जो secretary of state for India है उनको यहाँ पर इसके बारे में जानकारी दी जाएगी।
The Governor General of India was given the title of Viceroy, that is a personal representative of the crown. ठीक है, अब यहाँ पर क्या हुआ कि आप ये कह सकते हैं कि गवर्नर जनरल की जो पोस्ट थी, है ना, जैसे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि जो लास्ट गवर्नर जनरल थे भारत के, है ना, एक ये क्वेश्चन आता है कि लास्ट गवर्नर जनरल कौन थे भाई। लास्ट गवर्नर जनरल का जो पोस्ट यहाँ पर आप देखेंगे तो वो यहाँ पर किसकी थी, वो यहाँ पर थी आपकी, ठीक है, लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, आप ये फोटो में देख सकते हैं लॉर्ड कैनिंग है। सो ये लॉर्ड कैनिंग जो है ये आखिरी गवर्नर जनरल यहाँ पर थे। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि इसके बाद ये वाइसराय की जो पोस्ट है वो यहाँ पर आ गई। ठीक है, अब ये मत बोलना कि सर वो तो दूसरे थे, लॉर्ड माउंटबेटन के बारे में भी हमने सुना है, है ना, वो तो क्या है कि वो वाइसराय आपको देखने को मिलेंगे। सो वाइसराय जो आपको देखने को मिलेंगे कौन से, फर्स्ट, ठीक है, पहले वाइसराय कौन थे वो भी आपको यहाँ पर लॉर्ड कैनिंग ही देखने को मिलेंगे। ठीक है, मतलब कि जब यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट हुआ था तो लॉर्ड कैनिंग जो है वो गवर्नर जनरल थे। फिर अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन के तहत यहाँ पर क्या है कि ये जो वाइसराय वाली पोस्ट थी वो इंट्रोड्यूस करी गई, गवर्नर जनरल वाली पोस्ट यहाँ पर हटा दी गई। तो यहाँ पर क्या है कि आखिरी जो वॉइस पहले जो वाइसराय बने वो कौन थे, वो लॉर्ड कैनिंग थे। ठीक है, ये क्वेश्चन दोनों यहाँ पर एम सी क्यूज में भी बनते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। अब क्या होगा कि वाइसराय जो है ना वो क्या है कि ये पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव है, है ना, मतलब कि जो क्राउन है, है ना, जो क्वीन आपको देखने को मिलेंगी उनके पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव जो हैं वो कौन है, वो वाइसराय हैं। मतलब कि आप ये मान लीजिए कि अब यहाँ पर वाइसराय के रूप में जो क्वीन है वो भारत में रूल करती हुई आपको दिखाई दे रही है, तो इसलिए इनको हम यहाँ पर पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव जो है वो यहाँ पर कह रहे हैं। Through these measures the British government accepted direct responsibility for ruling India. मतलब अभी तक क्या हो रहा था कि ईस्ट इंडिया कंपनी के तहत, है ना, यहाँ पर चीजें जो है वो यहाँ पर हो रही थी, लेकिन अब क्योंकि क्राउन का कंट्रोल यहाँ पर हो गया है, क्राउन को सारी पावर्स जो है वो यहाँ पर ट्रांसफर कर दी गई हैं, तो इससे यहाँ पर क्या हुआ कि अब जो ब्रिटिश हुकूमत है, है ना, उसकी डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर बन गई है कि वो भारत को रूल करे, है ना, क्योंकि क्वीन के रिप्रेजेंटेटिव हैं, secretary of state for India भी आपको देखने को मिल रहे हैं, जो इंडियन अफेयर्स को, एडमिनिस्ट्रेशन को यहाँ पर मैनेज करेंगे, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, है ना, एडवाइस मिलेगी उनको अलग अलग तरीके की। तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो ब्रिटिश यहाँ पर सरकार है उसकी डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको देखने को मिल रही है। पहले ईस्ट इंडिया कंपनी के थ्रू होता था, लेकिन अब ईस्ट इंडिया कंपनी के थ्रू नहीं होगा। अब यहाँ पर क्या है कि डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो ब्रिटिश की है और क्राउन यहाँ पर जो है वो रूल कर रहे हैं। All ruling chiefs of the country were assured that their territory would never be annexed in future. मतलब कि जितने भी यहाँ पर क्या है कि रूलिंग चीफ थे, जो भी यहाँ पर काम कर रहे थे, जो भी अलग अलग टेरिटरीज को यहाँ पर क्या कर रहे थे कि मैनेज कर रहे थे, उनको ये एश्योर किया गया कि भाई हम क्या करेंगे कि आपकी जो भी टेरिटरी होती है उसको हम यहाँ पर एनेक्स नहीं करेंगे। ठीक है, ये क्वीन विक्टोरिया है, आप इनको फोटो में देख सकते हैं, यही क्वीन थी जब अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट यहाँ पर हुआ था।
तो इनको यहाँ पर ये एश्योर किया गया कि हम आपकी टेरिटरी जो है एनेक्स नहीं करेंगे। इससे पहले क्या हो रहा था, यही सब हो रहा था, है ना, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स हो गया, सब्सिडरी अलायंस हो गए, फिर जो भी यहाँ पर आपको टैक्स वगैरह पे करना पड़ रहा था, तो उसकी वजह से काफ़ी सारी जो टेरिटरी है वो ब्रिटिशर्स ने ऑलरेडी यहाँ पर एनेक्स कर ली थी, जिसकी वजह से लोगों को डर लगता था कि यार मतलब हमारी टेरिटरी भी अगर एनेक्स हो जाएगी तो फिर तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। और शायद इसी वजह से, इसी डर की वजह से ज़्यादातर लोगों ने रिवॉल्ट में जो है वो यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था। तो इनको ये एश्योर किया गया कि भाई आप चिंता बिल्कुल नहीं करना, हम क्या करेंगे कि आपकी जो टेरिटरीज है ना इनको कभी एनेक्स नहीं करेंगे। एनेक्स मतलब कब्जा करना, अटैक करके उसको हासिल कर लेना। They were allowed to pass on their kingdoms to their heirs including adopted sons. ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि रानी लक्ष्मीबाई वाला जो केस था वो यही था, है ना। तो रानी लक्ष्मीबाई जी जो है उनका कोई यहाँ पर रियल सन तो था नहीं, तो वो एडॉप्टेड सन को अपना जो यहाँ पर किंगडम है उसको यहाँ पर वारिस बनाकर जो है उसको ट्रांसफर करना चाहती थी। लेकिन डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत यहाँ पर ये पॉसिबल नहीं था। तो ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर ये रूल बना दिया कि भाई आप अपने किंगडम जो है, ठीक है, उसको क्या कर सकते हो कि उसका वारिस जो है वो यहाँ पर एक एडॉप्टेड सन भी यहाँ पर हो सकता है। अगर आपका कोई रियल सन नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये बदलाव भी जो है अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट के बाद आपको देखने को मिला। However they were made to acknowledge the British queen as their sovereign paramount. ठीक है, मतलब लेकिन इनको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, इनको यहाँ पर ये एक्नॉलेज करना पड़ेगा कि जो ब्रिटिश यहाँ पर क्वीन है वो सोवरेन पैरामाउंट है, मतलब कि सबसे ऊपर जो आपको देखने को मिलेंगे, आपके ऊपर जिसका कंट्रोल है, आप जिसके अधीन रहते हुए यहाँ पर काम कर रहे हो वो ब्रिटिश क्वीन है। तो ब्रिटिश क्वीन को जो है वो आपको क्या करना पड़ेगा, सोवरेन पैरामाउंट जो है वो यहाँ पर मानना पड़ेगा। ये बात आपको बताएगी, मतलब कि उनके बिहाफ में आप रूल कर रहे हो, आपके ऊपर जो पूरा का पूरा कंट्रोल है, अधिकार है, वो ब्रिटिश क्वीन का देखने को मिलेगा। ये बात आपको यहाँ पर क्या करनी पड़ेगी, एक्नॉलेज करनी पड़ेगी, तभी आप इस तरीके की चीजें यहाँ पर कर सकते हैं। Thus the Indian rulers were to hold their kingdoms as subordinate of the British crown. मतलब आप ये कह सकते हैं कि आपका जो भी यहाँ पर ये पूरा का पूरा किंगडम था, आप जिसको यहाँ पर कंट्रोल कर रहे हो, ठीक है, जिसको आप आगे बढ़ा रहे हो, ठीक है, वो आप क्या कर रहे हो कि एक सबॉर्डिनेट हो, मतलब वो है तो ब्रिटिश क्राउन का ही, लेकिन आप क्या है कि उनके सबॉर्डिनेट हो और उनकी मदद से जो है वो आप यहाँ पर क्या कर रहे हो कि जो काम है वो यहाँ पर आप करते हुए दिखाई दे रहे हो, है ना। मतलब आपका यहाँ पर कुछ नहीं है, आप बस केवल रूल करोगे, बाकी वो ब्रिटिश क्राउन है, ठीक है, जिसके बिहाफ में आप रूल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये चीज यहाँ पर ये इंश्योर करी गई। It was decided that the proportion of Indian soldiers in the army would be reduced and the number of European soldiers would be increased. ठीक है, क्योंकि शायद यही रीजन था कि इंडियन सोल्जर्स आपको देखने को मिल रहे थे ज्यादा नंबर पर, और इसी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि एक ने यहाँ पर म्यूटिनी करी, फिर दूसरे ने म्यूटिनी करी, तो इसी तरीके से ये सीरीज यहाँ पर बढ़ गई। तो ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर ये सोचा कि भाई हम यहाँ पर क्या करेंगे कि जो इंडियन सोल्जर्स हैं, ठीक है, उनका नंबर यहाँ पर क्या करेंगे, कम करेंगे।
है ना, ब्रिटिश आर्मी में जो इंडियन सोल्जर्स हैं वो ज़्यादा नहीं रहेंगे और जो यूरोपियन सोल्जर्स आपको देखने को मिलेंगे उनका नंबर हम यहाँ पर इंक्रीज करेंगे, ताकि इस तरीके की कोई सिचुएशन जो है वो इन फ्यूचर यहाँ पर क्रिएट होती हुई आपको दिखाई ना दे। दूसरी बात, it was also decided that instead of recruiting soldiers from Awadh, Bihar, Central India and South India, more soldiers will be recruited from among the Gurkhas, Sikh and Pathans. तो यहाँ पर क्या है, अगर आप देखेंगे तो इसमें ये बात बताई गई है ना कि सिंपल सी बात यहाँ पर यह है, ये जो यहाँ पर अवध लो वाले लोग हैं, बिहार है, सेंट्रल इंडिया है, साउथ इंडिया है, ये सारे वो रीजन्स हैं जहां पर क्या हुआ था कि आप ये रिवॉल्ट जो है वो बड़े स्केल पर देख सकते हैं। अवध के बारे में तो हमने पढ़ा ही था, बिहार में भी हुआ था, सेंट्रल इंडिया, मध्य प्रदेश वगैरह में भी आप देखोगे। तो यहाँ पर क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स को ये लगा कि यार मतलब थोड़ा लॉयल्टी वाली जो चीज़ है ना वो यहाँ पर गड़बड़ हो रही है। इन्होंने रिवॉल्ट यहाँ पर किया तो इन्होंने ये डिसाइड किया कि इनको हटाओ और थोड़ा जो यहाँ पर क्या है कि लॉयल लोग हैं, जैसे पठान्स हो गए, सिख हो गए, गुरखास हो गए, इनको हम यहाँ पर क्या करते हैं कि रिक्रूट करना यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। ये ब्रिटिशर्स का ओपिनियन है और ब्रिटिशर्स ने ये डिसाइड किया कि हमारे यहाँ पर जो है ये गुरखास, ठीक है, सिख और पठान्स, इनको हमें क्या करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो फौज है उसमें लेके आना है, क्योंकि अवध, बिहार, सेंट्रल इंडिया और साउथ इंडिया वगैरह में जो अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट था वो बड़े स्केल पर हुआ, तो इन फ्यूचर भी होने के चांसेस यहाँ पर ज़्यादा थे। तो उन चीज़ों को हम यहाँ पर थोड़ा सा क्या कर पाते, कंट्रोल कर पाते। The land and property of the Muslim was confiscated on a large scale and they were treated with suspicion and the hostility. मतलब यहाँ पर क्या है कि किसी चीज को यहाँ पर confiscated मतलब होता है जब्त करना, ठीक है। तो जो भी यहाँ पर मुस्लिम लोग थे उनकी यहाँ पर क्या हो गई कि भाई जो भी जमीन वगैरह थी उनको यहाँ पर जब्त कर लिया गया और इनको यहाँ पर क्या करते थे कि सस्पिशन और हॉस्टिलिटी, मतलब उनके साथ जो व्यवहार यहाँ पर किया जाता था वो गलत किया जाता था और उनको जो है वो यहाँ पर शक की नज़र से हमेशा देखा जाता था। मतलब उनकी स्थिति जो है वो ब्रिटिशर्स के टाइम पीरियड पर यहाँ पर खराब होने लग गई थी और उनके बहुत सारे जो लैंड्स वगैरह हैं उनको इन्होंने क्या कर लिया था, जब्त कर लिया था, ठीक है। The British believe that they were responsible for the rebellion in a big way. मतलब आप ये कह सकते हैं कि ब्रिटिशर्स ने ये भी मान लिया था कि जो ये अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट हुआ था, है ना, इस अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट में जो यहाँ पर मेन वजह थी, मतलब जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा यहाँ पर रिवॉल्ट हुआ, उसकी वजह कौन थी, वो उन्होंने मान लिया था कि ब्रिटिश वाले जो है वो खुद है। The British decided to respect the customary religious and social practice of the people in India. मतलब कि जो ये लोग क्या करते हैं कि जो भी रिलीजियस प्रैक्टिस है, है ना, जो भी यहाँ पर क्या होते हैं कि आपकी सोशल प्रैक्टिसेस वगैरह होती हैं, ब्रिटिशर्स ने डिसाइड किया कि किसी की धर्म की भावना को जो है वो यहाँ पर नुकसान नहीं पहुँचाना है, है ना, क्योंकि आपने वो जो कार्ट्रिज वाला भी देखा है ना, वहाँ पर भी रिलीजियस वाली चीज़ें यहाँ पर आई थी। तो काफ़ी सारे सोशल प्रैक्टिसेस वगैरह होती हैं, ठीक है, जिनको ब्रिटिशर्स यहाँ पर चेंज करना चाहते थे, लेकिन वो भारतीय नहीं चाहते थे कि उसमें कोई बदलाव यहाँ पर हो। और इसी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स ने डिसाइड किया कि भाई इनकी धार्मिक भावना और जो भी यहाँ पर इनके सोशल प्रैक्टिसेस हैं इनको यहाँ पर रिस्पेक्ट करना है, इसमें बदलाव करने की कोई आवश्यकता नहीं है।
Policies were made to protect landlords and zamindar and give them security of right over their land. ठीक है, मतलब अलग अलग तरीके के जो ये लैंडलॉर्ड्स वगैरह थे, जो जमींदार आपको देखने को मिलेंगे, इन सभी लोगों के लिए यहाँ पर अलग अलग तरीके की पॉलिसीज बनाई गई, इनको अधिकार दिए गए और ये भी बोला गया कि भाई हम क्या करते हैं कि आपके जो अधिकार हैं आपकी ज़मीन पर, उसकी सिक्योरिटी भी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। ऐसा नहीं होगा कि अभी अठारह सौ अट्ठावन वाले जो इसमें एक्ट है उसके तहत हमने ये चीज़ें प्रोवाइड करी लेकिन वो कुछ टाइम के लिए रहेंगी, ऐसा नहीं है, आपको सिक्योरिटी हम यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। और इसी वजह से अगर आप ये देख सकते हैं कि जो ये अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट यहाँ पर हुआ, इसके बाद जो है वो क्या होता है कि एक नया इतिहास जो है वो यहाँ पर स्टार्ट होता है, है ना। मतलब अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट के बाद काफ़ी सारे अलग अलग तरीके के चेंजेस जो हैं वो आपको देखने को मिले और इन्हीं चेंजेस की बदौलत हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि पूरा का पूरा जो इतिहास है अब इसके बाद वाला है ना, अब यहाँ पर क्या है कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी गवर्न नहीं करेगी, अब ब्रिटिश क्राउन जो है वो यहाँ पर गवर्न करेगा। अलग अलग तरीके की पॉलिसीज यहाँ पर बनाएगी और जिनके बेसिस पे हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि पूरा का पूरा जो अब भारतीय इतिहास है अठारह सौ सत्तावन के बाद वो एक नए फेस में जो है एक नए तरीके से आपको आगे बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अब इस मैप में अगर आप देखोगे तो some important centres of revolt in North India, ठीक है। अब इसमें अगर आप देखेंगे तो जैसे ये यहाँ पर दिल्ली हो गया, ये मेरठ हो गया, ये बरेली हो गया, ये झांसी हो गया, फैजाबाद हो गया, लखनऊ हो गया, कानपुर, ये सारे रीजन्स हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें आपको दी गई हैं, लेकिन ये जो रेड में जो मैंने यहाँ पर मार्क किया ना, ये सारे वो लोकेशंस हैं जहाँ पर क्या है कि ये मेन सेंटर्स आपको देखने को मिलेंगे, है ना। मतलब इन जगह पर क्या हुआ था कि बड़े स्केल पर जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर हुई थी। आपसे एक एम सी क्यू क्वेश्चन पूछ लेंगे, तीन ऑप्शन इसमें से दे देंगे, कोई दूसरा ऑप्शन दे देंगे, फिर पूछ लेंगे कि भाई इनमें से कौन सा मेन सेंटर था, कौन सा मेन सेंटर नहीं था। तो ऐसे क्वेश्चन जो है वो भी एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, तो इसके बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी जो है वो यहाँ पर होनी चाहिए, ठीक है। क्लियर हो गया भाई। तो ये था आपका कंप्लीट चैप्टर का रिवीजन, जिसमें हमने ये देखा कि भाई सिचुएशन यहाँ पर किस तरीके से बनी, जो ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज थी, चाहे वो लोकल लोगों के लिए हो, ज़मींदार के लिए हो, लैंडलॉर्ड्स के लिए हो, ट्राइबल्स के लिए हो, राजा के लिए हो, है ना, उससे उनको किस तरीके से बुरी चीज़ें यहाँ पर लगी और कैसे सब लोग यहाँ पर एकजुट हुए और कैसे अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट यहाँ पर हुआ। कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ के बारे में हमने जाना जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट में काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर रोल प्ले किया था। हमने लोकेशंस के बारे में जाना, कहाँ कहाँ पर ये चीज़ें हुई थी और फिर ब्रिटिशर्स ने उन चीज़ों के ऊपर कंट्रोल कैसे इस्टेब्लिश किया और अठारह सौ अट्ठावन का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, है ना, उसके तहत इन्होंने अलग अलग तरीके की चीज़ें कैसे इस्टेब्लिश करी, क्या रिफॉर्म्स यहाँ पर लेकर आए, ये पूरा का पूरा चैप्टर जो था ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया। One shot revision जो वीडियोस होते हैं उसमें आपको कोशिश यही करनी है कि आप पूरे चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर डेवलप कर लो। क्वेश्चन आंसर लिखना बहुत आसान होता है, सोशल साइंस में दिक्कत नहीं आती है, लेकिन प्रॉब्लम बस यही होती है कि लोग यहाँ पर चैप्टर को समझते नहीं है। चैप्टर समझ में आ जाएगा, क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा, आप बिल्कुल एग्जामिनेशन में सेम टू सेम उसी तरीके से लिख कर आना, आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे, कोई दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं होगी।
तो ये था complete chapter revision. I hope आपको सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर समझ में आई होंगी, ठीक है। तो आप लोग जो है वो कमेंट सेक्शन में अगर कोई डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो, और अपना फीडबैक जो है वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखना, ताकि मुझे पता चले कि ये जो पूरा एक्सप्लेनेशन मैंने आपको प्रोवाइड किया इसको आपको समझने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई, आपको मज़ा आया या नहीं आया, ठीक है। तो वो फीडबैक के माध्यम से मुझे पता चलेगा। अच्छा, कई सारे स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि सर पुराने चैप्टर्स कैसे होंगे, किस तरीके से कंप्लीट करना है, तो कुछ तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल होंगी, आप उनके तहत देख सकते हैं। अदरवाइज आप गूगल पर जाकर magnet brains dot com जो है वो यहाँ पर सर्च कर लेना, ठीक है। तो जैसे ही आप गूगल पे magnet brains dot com करोगे, उसको सर्च करोगे तो आपको इस तरीके से चीज़ें मिलेंगी। India's number one hundred percent free online education platform, जहाँ पर आपको सभी क्लास जो है फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है। अब इसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है, आपको अलग अलग तरीके की टैब्स देखने को मिलेंगी, जैसे C B S E English medium, Hindi medium, spoken English, N T S E, Olympiad, I I T, J E E, NEET, ठीक है। और जो भी अलग अलग तरीके के कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है उनकी अलग अलग टैब्स है। आपको जो प्रिपेयर करना है आप उस टैब के ऊपर जाओ, सब कुछ फ्री है, है ना, बिल्कुल चिंता नहीं करना है। तो यहाँ पर जैसे आपने C B S E English medium पे किया तो आपको जो भी सब्जेक्ट के यहाँ पर टॉपिक्स चाहिए, ठीक है, जैसे हिंदी है, संस्कृत है, ठीक है, संस्कृत व्याकरण, जनरल नॉलेज, ठीक है, उसके बाद सिविक्स, ज्योग्राफी, history, तो जो भी चीज़ें आपको पढ़नी है आप उसको यहाँ पर ओपन कर लीजिए, ठीक है। history पढ़ना है history खोल लो, ज्योग्राफी, सिविक्स, जो भी चीज़ें हैं वो आप यहाँ पर कर लीजिए। और जैसे ही ओपन करोगे फिर जैसे ये history का आपका चैप्टर ओपन हो गया अलग अलग, तो आप इसको ओपन कर लीजिए। जो भी चैप्टर आपको देखना है हर एक चीज़ यहाँ पर आपको कंप्लीट कराई गई है और उससे आपको बहुत बेनिफिट होगा। जैसे चैप्टर नंबर वन है, है ना, तो इससे पहले काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर हो चुकी हैं, तो उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। कभी भी कोई इश्यू अगर यहाँ पर आएगा तो आप कॉमेंट सेक्शन में भी मेंशन कर सकते हो। Magnet brains पर याद रखिएगा हंड्रेड परसेंट फ्री क्लासेस मिलती हैं आपको, है ना, कोई भी चार्ज आपसे नहीं लिया जाता, चाहे आप किसी भी क्लास के जी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक किसी भी क्लास की प्रिपरेशन करो, एकदम हंड्रेड परसेंट आपको फ्री प्रिपरेशन यहाँ पर कराई जाती है। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो सेशन को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ, परिवार के साथ, अलग अलग लोगों को अलग अलग ग्रुप्स में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, ताकि लोग एट्थ क्लास के सोशल साइंस की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर शुरू कर सकें। अगले चैप्टर में एक नए सेशन के साथ मैं आपसे मिलूंगा, एक नया चैप्टर पढ़ाऊंगा। तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much, जय हिंद।